तो मैं तो बेसिकली आप सबको पता है कि पुणे में रहता हूँ और हूँ रहने वाला प्रयागराज इलाहाबाद का, ठीक है। तो आज हम लोग क्या देखने वाले हैं, पहले मैं आपको बता दूंगा कि एग्जैक्टली हम लोग क्या क्या करने वाले हैं इन this course. जो कोर्स हम लोग सीखने वाले हैं इसमें हम लोग क्या क्या करने वाले हैं, पहले ये प्रोसेस समझा देता हूँ। उसके बाद डेफिनेटली आपके माइंड में कुछ ना कुछ डाउट सबके माइंड में रहना चाहिए। तो उसके बाद जो भी आपके माइंड में डाउट होगा उसको तुम एक एक करके पूछ सकते हो कि हाँ सर मेरे माइंड में ये डाउट आ रहा है, मेरे माइंड में ये डाउट आ रहा है। डेफिनेटली सबके माइंड में आएगा। तो एक बार जनरल ओवरव्यू मैं दे देता हूँ कि what we are going to learn in this course and how we are going to learn that also and how can you attend the lectures, ये भी हम लोग यहाँ देखने वाले हैं। ओके ओके, अभी भी देखो, अभी नेहा आई है, ओके अतिशा है, सबको ठीक है, सबका welcome है। पहले तो देखो इसमें होता क्या है कि अभी हम लोग कोई भी काम जब सीखते हैं, लाइक आप कुछ भी सीखते हो, चाहे कोई भी सॉफ्टवेयर हो, ठीक है। पहली बात तो याद रखो कि यार सॉफ्टवेयर कुछ नहीं है, सॉफ्टवेयर एक कैलकुलेटर है, ठीक है। उस कैलकुलेटर को सीख के कुछ भी नहीं होने वाला है जब कैलकुलेटर का बैकएंड नहीं पता होगा, ठीक है। कैलकुलेटर का बैकएंड क्या है, ठीक है, जैसे अभी हम लोग के मोबाइल में भी कैलकुलेटर है, ठीक है, बट क्या हमने मैथमेटिक्स सीख ली है क्या? कैलकुलेटर होने के बावजूद हमें मैथमेटिक्स नहीं आती। कैलकुलेटर चलाना हमें आता है लेकिन मैथमेटिक्स नहीं आती। अब कुछ लोग बोलेंगे सर मुझे तो आता है, अच्छी बात है, मीन्स इन जनरल कि आपको मैथमेटिक्स नहीं आती, हमें मैथमेटिक्स नहीं आती जबकि हमारे पास कैलकुलेटर है। वैसे ही हमारे पास अगर staad.pro हो भी जाता है, staad.pro का नॉलेज हो भी जाता है जैसे कैलकुलेटर का नॉलेज है, लेकिन वो आप सही कर रहे हो कि नहीं कैलकुलेशन, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है ना कि सही कर रहे हैं कि नहीं, ठीक है। तो अगर सही कर रहे हैं तो सामने आपके कोई अगर मेंटोर है, ठीक है, वो चेक करता है आपकी ड्राइंग्स को आपके, क्योंकि स्ट्रक्चर्स में सबसे बड़ी चीज होती है जो किया है वो सही है कि नहीं, इसको कंफर्म करना, क्योंकि लगभग लगभग सबको आता है। आप में से कई ढेर सारे लोगों ने यूट्यूब पे भी देखे होंगे कंटेंट्स, मेरे देखे होंगे, किसी और को भी देखे होंगे, तो कई चीजें तो आपको आती हैं, बट वो आप सही कर रहे हो कि नहीं सही कर रहे हो वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो हमने अपनी ट्रेनिंग को 3 पार्ट में तैयार किया हुआ। कितने पार्ट में तैयार किया हुआ है? 3 पार्ट में। और सबसे बड़ी चीज यह है कि इन 3 पार्ट्स में काफी आपको पेशेंस रखना पड़ता है, क्योंकि लगभग लगभग आपको डेली का 5 घंटा लगाना पड़ेगा। कितने घंटे? 5 घंटे आपको लगाने पड़ेंगे। और ओवरऑल अगर आप देखोगे तो ओवरऑल हम लोग जो ट्रेनिंग पूरा कंप्लीट करने वाले हैं वो ट्रेनिंग में लगभग लगभग 500 घंटे हम लोग का डेडिकेशन लगने वाला है। कितना? 500 घंटे हम लोग इसके अंदर लगाने वाले हैं। तो आप बोलोगे सर 500 घंटे कैसे है, आप तो 1.5 घंटे की ट्रेनिंग देने वाले हो। यस, तो ट्रेनिंग 1.5 घंटे की कैसी है? सबसे पहला जो आधा घंटा होता है, इस आधे घंटे में हम लोग इस ट्रेनिंग में, जो गुरुकुल की ट्रेनिंग है, इस आधे घंटे में सीखेंगे। आपको टास्क दिया जाएगा। सपोज आज आपको टास्क दिया गया कि आपको video number 1, video number 2 watch करना है, ठीक है, जिसमें मैंने मान लीजिए पढ़ाया हुआ है ड्राइंग्स के बारे में, और उसके बेस पे आपको एक ड्राइंग दी जाएगी कि आप ये दोनों वीडियो को वॉच कर लोगे तो ये ड्राइंग को आप बना सकते हो, ठीक है। तो दोनों वीडियो को वॉच करने में लगभग 2 घंटा लग सकता है आपको। उसके बाद उस ड्राइंग को बनाने में लगभग 1 घंटा लग सकता है। तो अप्रॉक्स 3 घंटा, मान लो थोड़ी अभी ड्राफ्टिंग स्लो होगी स्टार्टिंग में, तो हो सकता है आपको 4 घंटा लग जाए। तो 4 घंटे आपको यहाँ पर लगते हैं और उसके बाद 1.5 घंटे हमारा ट्रेनिंग का लगता है। तो 1.5 घंटे हम करते क्या क्या है दोस्त, तो 1.5 घंटे में पहला आधा घंटे में हम लोग क्या करेंगे, आपको ड्राइंग देंगे, ठीक है। अब इसमें क्या होता है कि इसमें सब लोग आओगे ये जरूरी नहीं है और सबको आना भी नहीं चाहिए। जिसके पास सफिशिएंट टाइम है, सफिशिएंट फोकस है, सिर्फ वही लोग आए। क्योंकि देखो यार इसमें आप अपने घर वालों का पैसा भी काफी ज्यादा लगाने वाले हो, ठीक है, बहुत ज्यादा नहीं फिर भी लगाने वाले हो। तो आप बहुत फोकस हो कि नहीं नहीं मुझे स्ट्रक्चर से कैरियर बनाना ही है तभी आना, क्योंकि डेली घर पे आपको लगभग 3.5 घंटा 3 घंटा देना पड़ेगा और 1 घंटा आप हमारे साथ रहोगे। तो 4 से 4.5 घंटे का ये पूरा ट्रेनिंग प्रोग्राम हमारा रहेगा 4 महीने के लिए। पहले आधे घंटे में आपका टास्क चेक किया जाएगा कि आपने जो मैंने आपको टास्क दिया, सपोज आज आपको दिया कि विंड एनालिसिस आपको एक बिल्डिंग के ऊपर लगाना है और लगा के सबमिट करना है, तो कल आप पहले तो टास्क अपना चेक कराओगे आपने सही लगाया है कि नहीं। डेली एक एक बच्चे का चेक किया जाता है। इसी वजह से इस पूरे प्रोग्राम के अंदर केवल 20 सीट रखी गई, कितनी, 20 सीटें रखी गई हैं, जिससे मैं 1 बाय 1 सबके टास्क को चेक कर सकूं। मैं चाहता तो 100 बच्चों का कर देता, डेफिनेटली उससे फी भी कम हो जाती, लेकिन मुझे देखना है कौन कितना कर रहा है। तो डे 1 से डे जब 4 मंथ पर आप जाते हो तो आप बहुत हाई लेवल पर चले जाते हो, तो आप खुद देखोगे। तो आधे घंटे में आपका असाइनमेंट चेक होगा। नेक्स्ट जो आधा घंटा है उस आधे घंटे में हम लोग क्या करते हैं, उस आधे घंटे में आपको मैं डेली इंटरव्यू की प्रिपरेशन करवाता हूँ। आप बोलोगे सर इंटरव्यू की प्रिपरेशन 4 महीने तक? यस, आधा आधा घंटा 4 महीने तक इंटरव्यू की प्रिपरेशन, जिसमें कुछ आपको पढ़ने के घर से देता हूं, कुछ मैं क्लास में, मैक्सिमम चीजें मैं क्लास में कवर कर देता हूं। क्लास में कैसे, सपोज आज के दिन मैंने आपको क्या पढ़ाया, आज के दिन मैंने आपको पढ़ाया कि बीवीएस कैसे निकालते हैं, कल मैंने आपको बताया कि सीयर फोर्स कैसे निकालते हैं, परसों पढ़ाया कि डिफ्लेक्शन कैसे निकालते हैं, नेक्स्ट डे हमने पढ़ाया कि इंटरव्यू में हमने एक्चुअली लगभग 1000 क्वेश्चन का सेट बना दिया है स्ट्रक्चर्स में कि क्या क्या क्वेश्चन पूछ सकता है सामने वाला। तो 1000 क्वेश्चंस का सेट बना के दे रखा है हमने कि डिफ्लेक्शन पूछ सकता है आपसे, आपसे पूछ सकता है स्लोप डिफ्लेक्शन क्या होता है, कॉलम का ओरिएंटेशन क्या रखेंगे, बीम का ओरिएंटेशन क्या रखेंगे, बीम में डेप्थ कैसे डिसाइड करेंगे, फुटिंग का साइज क्या रखेंगे। तो इस तरीके से आप फुटिंग, अब जैसे हम लोग कैसे करते हैं, सेट तैयार करते हैं। जैसे मान लीजिए कि आप, अगर मैं बात करूं फ्रेम के अंदर, तो फ्रेम में इंटरव्यूअर क्या पूछ सकता है, तो फ्रेम में इंटरव्यूअर पूछ सकता है आपसे कि भाई कॉलम के बारे में बताओ। कॉलम के बारे में बहुत क्वेश्चन पूछ सकता है। कॉलम एक्सियल टेंसाइल मेंबर है कि कंप्रेशन मेंबर है, कॉलम के टाइप कितने होते हैं, कॉलम में लोड कैसे कैलकुलेट करते हैं, कॉलम में एक्सियल लोड क्या होता है, कॉलम कितने कितने टाइप्स के बेस्ड ऑन शेप होते हैं, बेस्ड ऑन साइज होते हैं, कॉलम को डिजाइन कैसे करते हैं मैनुअली, कॉलम को कैसे डिजाइन करते हैं एक्सेल पे, कॉलम से रिलेटेड एवरीथिंग। तो हमने एक क्वेश्चन सेट तैयार कर दिया कॉलम पे। सेम बीम के लिए there are different different things in beams. Beam में डिफ्लेक्शन कैसे मैक्सिमम चेक करेंगे, डेप्थ कैसे डिसाइड करेंगे, बीम कहाँ कहाँ पे देना चाहिए। तो ऐसी बहुत सी चीज होंगी जो बीम के अंदर पूछी जाएंगी। तो हम लोगों ने अपने ट्रेनिंग प्रोग्राम में उनको भी ऐड कर लिया। तो डेली ये चीजें हम डिस्कस करेंगे, स्लैब के कितने टाइप्स होते हैं, कहाँ पर कौन सा स्लैब देना चाहिए, स्लैब में रेनफोर्समेंट, क्रैंक बार कहाँ देते हैं, हैंगर बार क्या होता है, ब्लॉक्स कैसे यूज करते हैं, IS code में क्या क्या पढ़ना चाहिए। तो हमने एक सीरीज स्टार्ट किया कि भाई कॉलम में सब कुछ पढ़ लो, एक सीरीज स्टार्ट करते हैं यहाँ पर कि बीम में सब कुछ पढ़ लो, एक सीरीज स्टार्ट किया कि फुटिंग, ऐसे ही स्लैब। अब इससे ज्यादा क्या पूछेगा, आप इंटरव्यूअर को फंसा दो ना, तो आपने फ्रेम में हर तरीके से फ्रेम में आपका पकड़ हो गया और फ्रेम क्लियर। जब फ्रेम क्लियर हो गया तो नेक्स्ट क्या पूछेगा, नेक्स्ट पूछ सकता है IS code. तो हमने यहाँ पर क्या कर रखा है, हर एक IS code का इंपॉर्टेंट की पॉइंट्स निकाल के दे दिया, IS 456 का, IS 800 का, IS 875 के पांचों पार्ट का, उसके बाद हम लोगों ने IS 1893 का, तो पूरा जब निचोड़ निकाल दिया तो IS code में कहीं से भी पूछेगा तो हम फंसा लेंगे इंटरव्यूअर को। पहले फ्रेम पे फंसाया, फिर IS code पे फंसाया, फंसाया मतलब गलत मत समझ लेना, ठीक है। तो फंसाया इन दोनों क्वेश्चंस पे कर लिया, तो ये हम लोग लगभग लगभग एक महीने में कवर कर लेते हैं। नेक्स्ट एक महीने में क्या करते हैं हम लोग, सबमिशन ड्राइंग क्या होती है, वर्किंग ड्राइंग क्या होती है, जे ड्राइंग क्या होती है, सॉफ्ट ड्राइंग क्या होती है। There are different different types of drawings और उनके कुछ गलतियां आपको कैसे चेक करना है कि गलत बना रहे हो कि सही बना रहे हो, उसका पूरा प्रोसेस लगभग 15 दिन में हम लोग उसको सीख लेते हैं। उसके बाद हम लोग सीखते हैं कि भाई हमने जो ड्राइंग किया हुआ है उसको अप्रूव कैसे करवाएंगे, उस ड्राइंग में सब कुछ क्या आप चेक किया है कि सब कुछ सही कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, तो उनके बारे में। प्लस उसके बाद मटेरियल स्टार्ट हो जाता है। There are different different material, जैसे सीमेंट है, अब सीमेंट में क्या क्या पूछ सकता है हमसे, वो ब्रिक में हमसे क्या पूछ सकता है इंटरव्यूअर। तो मतलब बिल्डिंग मटेरियल को स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट से उसकी हर एक प्रॉपर्टी सब चेक कर लिया, तो उससे क्या हो गया, हमारा वो भी पॉइंट क्लियर हो गया। तो इस तरीके से हम लोग पॉइंट डिस्कस करते हैं। उसके बाद हम लोग जाते हैं डीप लेवल पे। डीप लेवल क्या है, डीप लेवल है डायनेमिक एनालिसिस। ये तब हो गई स्टैटिक एनालिसिस की बातें हो गई ना। इसके बाद डायनेमिक एनालिसिस। अब आपसे क्या पूछ सकता है डायनेमिक, पुश ओवर एनालिसिस पूछ सकता है, पी डेल्टा एनालिसिस पूछ सकता है, linear analysis, non linear analysis. उसके बाद आपसे पूछ सकता है टाइम हिस्ट्री एनालिसिस, मतलब उसी के पार्ट्स, तो टाइम हिस्ट्री एनालिसिस क्या होती है, तो इनके बारे में, इनके ग्राफ्स को कैसे स्टडी करेंगे, इसके बारे में हम लोग पूरा प्रोग्राम सीखते हैं नेक्स्ट एक महीने में। तो लगभग आधा आधा घंटा करके, कहते हैं ना बूंद बूंद से सागर भरता है, तो डेली हम लोग क्या करते हैं, एक एक स्लाइड्स पढ़ते हैं और 4 महीने में मैक्सिमम स्ट्रक्चर का हर एक पॉइंट क्लियर हो जाता है। और ये मेरा भी आप लोग की तरफ मतलब मेरा प्रॉमिस रहता है कि आप कहीं पर भी इंटरव्यू के लिए जाएंगे तो जितना हम 4 महीने में आपको कंटेंट देंगे उसके बाहर से कोई नहीं पूछ पाएगा। तो ये हो गया 1 घंटे का प्रोग्राम। नेक्स्ट आधा घंटा क्या करते हैं, नेक्स्ट आधा घंटा हम लोग आपको टाइम देते हैं कि आपने जो लेक्चर वॉच किया, क्योंकि इसमें क्या होता है रिकॉर्डिंग प्लस वीडियो लाइव होता है ना, तो आपको सपोज आज 2 लेक्चर दे रखा है पढ़ने के लिए, तो डेफिनेटली आपके माइंड में डाउट आएगा कि यार ये 2 लेक्चर में क्या बोलते हैं सर ने क्या क्या पढ़ाया हुआ है, ठीक है, तो कुछ डाउट आया उसमें से, तो नेक्स्ट आधा घंटा पूरा आपका होता है जिसमें आप डाउट पूछो कि सर मैं ये पढ़ रहा था तो यहाँ पर ये प्रॉब्लम आई, ठीक है। यहाँ पर बहुत ढेर सारे मेरे ओल्ड स्टूडेंट हैं, सभी जानते हैं मेरा जो टीचिंग लैंग्वेज है बहुत ही ईजी है, बहुत ही ईजी लैंग्वेज हम लोग यहाँ पर डिस्कस करते हैं। तो वैसा ही आप आराम से डेली हमसे क्वेश्चन पूछ सकते हो, कुछ प्रोजेक्ट करते समय समस्या आई वो मेरे से डिस्कस कर सकते हो। तो इस तरीके से क्या होता है कि कहते हैं ना कि एक एक पॉइंट एक एक पॉइंट करते करते कंसिस्टेंसी जो मेंटेन कर ले गया ना, 4 महीने बहुत ज़्यादा होता है, वैसे 2 महीने में आप एलिजिबल हो जाते हो किसी भी जॉब को करने में। तो ये पूरा हमारा प्रोसेस होता है ट्रेनिंग का।
नेक्स्ट क्या होता है, नेक्स्ट होता है कि भाई आपने किया है जो बहुत अच्छा आप कर रहे हो, ठीक है, लेकिन आप सही जा रहे हो, आप इंटरव्यू में परफॉर्म कर पाओगे कि नहीं। सपोज अस्मिता को सब कुछ आता है but she is not able to explain, तब क्या होगा, गड़बड़ है ना। तो हम क्या करते हैं कि आपकी कम्युनिटी तैयार कर देते हैं और डेली उस कम्युनिटी का मतलब बोलते हैं कि आप लोग आपस में मीटिंग करो और आपस में एक दूसरे से टेक्निकल टॉपिक्स पर डिस्कस करो। तो ये हम एक्स्ट्रा एक्टिविटी डालते हैं। और एवरी फ्राइडे को हम लोग क्या करते हैं, मॉक इंटरव्यू करते हैं। आपने यूट्यूब पे देखे होंगे बहुत ढेर सारे मॉक इंटरव्यू। तो एवरी फ्राइडे को, जैसे सपोज इस फ्राइडे को हम मॉक इंटरव्यू कर लेते हैं, तो इसमें आप लोग इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर होके आते हो, कैसे बैठना है, कैसे बात करना है, कैसे आंसर देना है इंटरव्यू के लिए। उसमें एचआर क्वेश्चंस का पूरा हम आपको सेट दे देते हैं कि एचआर क्वेश्चन में क्या क्या पूछेंगे, टेक्निकल क्वेश्चन में क्या पूछेंगे, उसका पूरा सेट तो आपको डेली दिया जाता है। तो क्या करेंगे, आपका मॉक इंटरव्यू होगा। तो कई लोग के अंदर घबराहट होती है ना, कैसे प्रेजेंट करूंगा, इंट्रोड्यूस योरसेल्फ, अब सोचना पड़ेगा। लेकिन कुछ लोग को क्या होगा, एक इंटरव्यू में सोचना पड़ा, दूसरे इंटरव्यू में अरे अब तो सर बार बार तो पूछते हैं, चलो बता ही देते हैं। नेक्स्ट इंटरव्यू में व्हाट्स your strength fix हो गया। तो मतलब कि आपके हर 15 दिन पर जब एक एक इंटरव्यू हो जाते हैं तो आपके अंदर से कॉन्फिडेंस रेज हो जाता है। ये करते हैं इसमें हम लोग। उसके बाद क्या करते हैं, आपका टेक्निकल लाइक टेस्ट होता है, जैसे आपने gate का क्वेश्चन दिया होगा पेपर, वैसे ऐप के ऊपर एक फैसिलिटी है जिसमें आप टेस्ट देते हो। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे सॉफ्टवेयर्स पे, कॉन्सेप्ट्स पे, जिनको आप सॉल्व करते हो। 30 मिनट में 30 क्वेश्चंस रहते हैं। तो जब आप 30 मिनट में 30 क्वेश्चंस को करते हो तो क्या होता है, मैक्सिमम चीजें आपकी वहां पर क्लियर रहती हैं और आपका मार्क्स वहां पे आ जाता है कि आपने कितना मार्क गेन किया हुआ है। डेफिनेटली उसमें कुछ गिफ्ट्स भी होते हैं जो हम लोग यहाँ पर कोई डिस्क्लोज नहीं करेंगे गिफ्ट क्या रहते हैं। तो जो फर्स्ट रैंक लाता है उसको कुछ ना कुछ गिफ्ट दिया जाता है, सेकंड को भी, थर्ड को भी, तो वो एक अलग चीज़ है। इस तरीके से हमारा पूरा ट्रेनिंग होता है। अब थोड़ा सा इसको स्लाइड में दिखा देता हूँ, ठीक है। मैं उसे बोलने में ज़्यादा बिलीव रखता हूँ क्योंकि हम सीख लें वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बहुत बड़ा कागज पेन हम बना के आपको दे दें कि ये सिखाएंगे ये सिखाएंगे, वो फेक प्रॉमिस हो सकते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ ये सब वही चीज़ें हैं जो प्रैक्टिकली हम लोग कर रहे हैं। तो आओ आपको दिखा देते हैं पहले कि थोड़ा सा स्लाइड में कि भाई हम लोग क्या क्या पढ़ने वाले हैं, फिर आपके क्वेश्चंस लूंगा। डेफिनेटली आप लोग सोच रहे होंगे सर मेरी भी सुन लो, ठीक है, डेफिनेटली आपकी भी सुनी जाएगी, लेकिन पहले आपको दिखा दूं कि एग्जैक्टली हम लोग क्या क्या पढ़ने जा रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। तो एक मिनट मैं इसको प्रेजेंट करता हूँ। मेरी स्क्रीन, ओके स्क्रीन विजिबल हो गई मेरी, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग जो पढ़ने वाले हैं वो पढ़ने वाले हैं, ये स्लाइड्स आप शायद कुछ लोगों ने नेट पे देखा भी होगा, लाइक यूट्यूब पे भी पढ़ा हुआ है, ठीक है। CIVILENGINEERING गुरुकुल में हम लोग क्या क्या पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे बड़ी चीज़ कि CIVILENGINEERING गुरुकुल क्या है, एक तरीके से कंसिस्टेंसी बनाने का नेटवर्क है। अगर आप यहाँ पर आ गए तो डेली टास्क सबमिट करना है, सबसे बड़ा हेक्टिक काम वही होता है। तो अगर आपको एक ऑफिस जॉब चाहिए, एक स्टेबल जॉब चाहिए जिसमें आप अपनी लाइफ स्टाइल को अच्छा कर सकते हो, और आप सर्च कर रहे हो कि कोई एक ऐसा इंसान हो जो मेरी हेल्प कर दे, मुझे वहां तक पहुंचा दे, तो अगर आप ट्रस्ट करते हो मेरे ऊपर, अब यहाँ पे लिखा हो मैं आसान भाषा में उसको कन्वर्ट कर दे रहा हूँ, अगर ट्रस्ट करते हो तो आ सकते हो, और कोई इसमें फोर्स किसी को नहीं रहता। बट हाँ, अगर बिलीव करोगे तो 1 से 1.5 महीने के बाद आप कुछ और हो जाओगे, इसकी गारंटी मेरी है। कुछ भाई साहब लोग अभी आ रहे हैं, ओके, तो यहाँ पर इसके बाद आपके जो भी डाउट रहेंगे आप पूछिएगा, ठीक है। पहले और थोड़ा सा बता दूँ तो यहाँ पर एम हमारा यही है कि एक आपको एक अच्छी ऑफिस जॉब मिल सके, अच्छा नॉलेज मिल सके CIVILENGINEERING के अंदर। तो उसके लिए जो भी मेरे से बन पाएगा मैक्सिमम चीज़ें मैं आपको कवर करके यहाँ पे दे सकता हूँ। ट्रेनिंग में सीखेंगे क्या क्या, क्योंकि भाई सीधे सीधे सबको लगता है कि सर ये तो ठीक है, आप जो जो सिखाओगे इंटरव्यू के सारे पॉइंट बहुत अच्छी बात है, लेकिन हम क्या सीखेंगे? तो आपको स्ट्रक्चर्स के काम में या फिर खुद की कंसल्टेंसी खोलने में कुछ भी ऐसी चीज जरूरत होगी, छोटी से छोटी चीज, वो सब कुछ यहाँ कवर करेंगे। क्या क्या autocad कवर करेंगे, staad.pro cover करेंगे, RCDC, etabs, safe, manual designings, Excel designings, Revit architecture and structures, all structure concept as per industry requirement. सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यही है, आप हर जगह पे ये सारे सॉफ्टवेयर सीख सकते हो, ठीक है। हो सकता है कोई क्या बोलते हैं यूट्यूब से सीख सकता है, कोई डिफरेंट डिफरेंट प्लेटफॉर्म से सीख सकता है बेशक, लेकिन ये चीज जो है ये केवल एक्सपीरियंस से आता है दोस्त, और इसकी ही सबसे बड़ी रिक्वायरमेंट होती है। आपका जो टेक्निकल इंटरव्यू होगा, फेस टू फेस इंटरव्यू होगा, वो यहाँ से निकलता है। All structure concept as per industry norm. इसी की मैं बात कर रहा था स्टार्टिंग में, क्या सारे फ्रेम से क्या क्या क्वेश्चन पूछे जाएंगे, सारे IS code से क्या क्या क्वेश्चन पूछे जाएंगे, सारे एनालिसिस में क्या क्या क्वेश्चन पूछे जाएंगे, डायनेमिक एनालिसिस, स्टैटिक एनालिसिस में क्या क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ड्राइंग से क्या क्या क्वेश्चन पूछ सकते हैं, कनेक्शन से क्या क्या क्वेश्चन पूछ सकते हैं, डिटेलिंग्स में क्या क्या क्वेश्चन पूछ सकते हैं, वो सब कुछ हम लोग इसके अंदर कवर करते हैं। तो ये डेली आधा घंटा चलता है। मेरे अकॉर्डिंग आप इसको थोड़ा कम भी जानोगे तो चलेगा, वैसे हम लोग जो सिखाए हुए एकदम प्रोफेशनल सीखोगे आप, लेकिन अगर कम भी सीखे तो चलेगा। इसको अगर अच्छे से सीख लिए ना तो सीधी सीधी बात है, जिसको प्रेजेंट करना आता है, ये प्रेजेंटेशन है, वो कुछ भी कर सकता है। तो दोस्त ये चीज़ आपको डेली आधा घंटा हम लोग 4 महीने तक ट्रेंड करेंगे इस पर। कुछ कंटेंट आपको घर से भी पढ़ने को देंगे, डेफिनेटली हमारे पास टाइम का अभाव रहेगा, लेकिन कुछ कंटेंट जो मैक्सिमम इंपॉर्टेंट कंटेंट है वो हम क्लास में डिस्कस करेंगे। अभी हमारा टारगेट क्या है, क्योंकि डेफिनेटली आप आ रहे हो 4 महीने में आपको क्या बेनिफिट मिलने वाला है। सबसे बड़ा बेनिफिट ये होने वाला है कि try to build your confidence. Confidence raise कर दूंगा, डेली आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, भाई ये बताओ तुमने क्या सीखा है, आशीष तुमने आज क्या सीखा, तुमने लेक्चर वॉच किए तो उसमें क्या क्या नया तुमको मिला। तो यहाँ से कॉन्फिडेंस रेज हो जाता है। एवरी फ्राइडे को जब आप परफॉर्म करते हो, इंट्रोडक्शन देते हो, अपनी स्ट्रेंथ बताते हो, वीकनेस बताते हो, तो खुद ही आप इतनी तैयारी करके आते हो कि आपका कॉन्फिडेंस रेज हो जाता है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ वही है ट्रेनिंग में, क्योंकि वही है कि स्कूल हम क्यों जाते हैं, स्कूल जाने की जगह पे कोचिंग भी जा सकते हैं, लेकिन स्कूल में हमारी कई चीज़ों की डेवलपमेंट हो जाती है। तो वैसा ही हमारे गुरुकुल में भी कॉन्फिडेंस का डेवलपमेंट होता है। फोकस ऑन ईच स्टूडेंट, क्यों हम लोगों ने इसमें केवल 20 बच्चों को रखा है? रीज़न ये है कि 100 बच्चों को मैं ध्यान ही नहीं दे पाऊंगा, 20 बच्चों पर हम फोकस कर सकते हैं प्रॉपर सही तरीके से।
Try to build your consistency. हम सब, चाहे आप हो चाहे मैं हूँ, सभी लोग मेहनत करते हैं, ठीक है। और कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो डिफरेंट डिफरेंट प्लेटफॉर्म से, शायद मेरे ही प्लेटफॉर्म से वीडियो कोर्स ले रखे होंगे, लेकिन एक दिन वॉच किया दूसरे दिन लगा अरे वॉच कर लेंगे, अभी क्या लाइफ टाइम एक्सेस कोर्स है, ठीक है, तो आराम करने लगते हैं। तो उससे क्या होता है, हमारी कंसिस्टेंसी मेंटेन नहीं हो पाती है। और यहाँ क्या है, यहाँ डेली 9 बजे आपको डॉट प्रोजेक्ट अपना सबमिट करना है, जो सर ने टास्क दिया है करना ही करना है। तो अब क्या होता है, नींद हराम होती है, चाहे जो हराम हो, लेकिन आप करके ही आते हो, ये सबसे बेस्ट चीज होती है। इंटरव्यू की कंप्लीट प्रिपरेशन हो जाती है यहाँ पर, ठीक है। बहुत से बच्चों के पास नॉलेज होता है लेकिन वो इंटरव्यू क्रैक नहीं कर पाते हैं। ये मैं श्योर कर देता हूँ कि इंटरव्यू के लिए इतनी तैयारी करवा दूंगा कि आपका टेंशन ही खत्म हो जाएगा। Try to finish your interview fear. जो आपका इंटरव्यू का डर है, कैसे सामने वाले से बात करूंगा, कैसे आई कॉन्टेक्ट बनाऊंगा, लोग सुन लेंगे तो क्या बोलेंगे, वो सारी चीजें ना गायब हो जाएंगी, ये पक्का है। We will guide you the best company also support how to crack interview, ठीक है। मैं आपको लाइक हर दूसरे तीसरे दिन बताता रहता हूँ, यार यहाँ पर ओपनिंग चल रही है, अप्लाई कर दो, ठीक है। मैं आपके दोस्त की तरह ही हूँ, ठीक है। तो आपको मैं बताता रहता हूँ कि देखो यार यहाँ यहाँ ओपनिंग चल रही है, फटाफट अप्लाई कर दो, ये अच्छी चीज़ होती है। दूसरी चीज़ क्या होती है, मैं बताता हूँ कि उस कंपनी के लिए पर्टिकुलर इंटरव्यू के लिए आपको कैसे रिज्यूम बनाना चाहिए। रिज्यूम एक ट्रिक है शॉर्ट लिस्ट कराने का, तो वो ट्रिक मैं आपको शेयर करूंगा कि एक कंपनी के लिए आपका रिज्यूम दूसरे तरीके से बनेगा, दूसरे के लिए दूसरे तरीके से बनेगा, तीसरे के लिए तीसरे तरीके से। हर कंपनी के लिए जो रिज्यूम होता है वो अलग अलग तरीके से बनाना चाहिए। वो ट्रिक हम इसके अंदर आपको बताते हैं। उसके अलावा पोर्टफोलियो बताते हैं कैसे बनाना है आपको, कवर लेटर कैसे बनाना है, सो that कि आपका रिज्यूम जाए तो 100 लोगों का रिज्यूम में एक बंदा अलग दिखने लगे कि हाँ यार इसने तो कुछ अलग तरीके से अप्लाई किया हुआ है। तो वो चीज़ मैं आपको यहाँ पर गाइड कर देता हूँ पूरी तरीके से, ये बेनिफिट होता है आपको। नेक्स्ट इसमें क्या होता है कि अभी थोड़े से आपको रूल्स दे रखे हैं, ठीक है। डेली टास्क आपको मिलता है, डेली आपको सबमिट करना पड़ता है, डेली आपको वीडियो मिलेगा, डेली उस वीडियो के अकॉर्डिंग टास्क कंप्लीट करना पड़ेगा। बेसिक CIVILENGINEERING मैं सबसे ज़्यादा आपको फोकस करता हूँ, जिसको मैं एकदम मजबूत कर दूंगा। अगर आपने इंजीनियरिंग में सही से नहीं पढ़ा है तो टेस्ट यहाँ पर देना पड़ता है, इसकी वजह से सब स्ट्रांग हो जाता है। वीकली मॉक इंटरव्यू होता है जो मैंने आपको बता दिया है, 4 राउंड होते हैं। यहाँ पर लाइव कैट टेस्ट भी हम आपको प्रैक्टिस कराते हैं, मतलब एक तो HR round की इंटरव्यू प्रैक्टिस, टेक्निकल राउंड की इंटरव्यू प्रैक्टिस, उसके बाद आपको एक ड्राइंग मिलेगी जिसको एक टाइम में आपको डन करके देना पड़ेगा, क्योंकि कंपनी में भी आपका टूल टेस्ट होता है या फिर जिसको बोलते हो कैट टेस्ट। तो उसके बाद मैं आपको फीडबैक बताता हूँ कि भैया आप कितना इंप्रूव करने की जरूरत है, कितना सही हो, कितने आलसी हो रहे हो, कितना परफेक्ट हो रहे हो। जब आप बेटर करने लगोगे तो आपको लाइव प्रोजेक्ट भी मिलने लगता है कि भाई अब आप अच्छा कर रहे हो, तो चलो जो मेरे रिसेंट प्रोजेक्ट है कर दो, ठीक है। उससे क्या होगा, आपको नॉलेज मिलेगा, मेरा पैसा बचेगा, ठीक है, दोनों का फायदा है, ठीक है। एंड इंटरव्यू का सजेशन दे देता हूँ कि भाई कैसे कैसे अप्लाई करना है, ये मेरा सबसे फोकस पॉइंट यही रहता है, इंटरव्यू क्रैक करना, ठीक है। सारे सॉफ्टवेयर आपको मिलेंगे, उसका कुछ भी आपको टेंशन नहीं लेना है। सारे सॉफ्टवेयर आपको मिलेंगे, सारा स्टडी मटेरियल आपको हमारे तरफ से मिलेगा, क्रैक करना है, उसको कैसे इंस्टॉल करना सब बताया जाएगा।
सारे सॉफ्टवेयर मिलेंगे। उसके बाद उसको इंस्टॉल कैसे करना है उसका भी वीडियो देते हैं। लास्ट में 4 मंथ का इंटर्नशिप सर्टिफिकेट देते हैं सभी को। लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम है, जो लोग 80% असाइनमेंट्स डन करते हैं, जो लोग 80% अटेंडेंस देते हैं, उन्हीं को केवल 4 मंथ का इंटर्नशिप सर्टिफिकेट मिलता है। क्यों? क्योंकि अगर मैंने सबका बना दिया और आप किसी कंपनी में गए, वहां पर बताया कि मैंने Unique Civil से सीखा है, उन्होंने बोला लाइन कमांड की शॉर्टकट की क्या होती है, तो आपने बोल दिया क्या सी इंटर, हो गया, फिर तो मेरा नाम गया। ठीक है, तो मेरा नाम बचा रहे इसलिए 4 मंथ का इंटर्नशिप उन्हीं को देता हूं जो 4 मंथ तक कंसिस्टेंसी के साथ एटलीस्ट 80% अटेंडेंस सबमिट करते हैं। ठीक है, आपके पास लैपटॉप जरूर होना चाहिए। ठीक है, 80% जैसा मैंने बोला अटेंडेंस आपकी होनी चाहिए। और आपका जो फी रहता है इसमें 20,000 इसका फी रहता है, जिसमें से आप 5,000 पे कर सकते हो। यही नंबर पे अपना, ये ऑफिशियल नंबर है, इस पर आप 5,000 पे करके अपना रजिस्ट्रेशन कंटिन्यू कर सकते हो। और जैसे 4 मंथ इंटर्नशिप रहेगा आपका, इंटरनेट आपको चाहिए, मोबाइल का हो चाहे लैपटॉप का हो, कंप्लीट ऑनलाइन ट्रेनिंग रहती है। ठीक है, अभी 15 की जगह 20 बच्चों का बैच कर दिया है, क्योंकि 20 लोग आराम से मैनेज हो जाते हैं, मैंने ऐसे करके देख लिया। फॉलो आपको सारे इंस्ट्रक्शंस हमारे फॉलो करने पड़ेंगे अगर आप सही से बनना चाहते हो तो। ठीक है, आ जाओ, बनाते हैं कारवां CIVILENGINEERING में, करो अपने माँ बाप का सपना साकार भैया। ठीक है, जितना जल्दी हो सके सीट बुक कर लो, क्योंकि यही फिक्स है कि बहुत जल्दी, क्योंकि ऑफकोर्स 20 सीट लोगों की सीट बहुत कम होती है। आपको सब कुछ प्रैक्टिकल मैनर्स में सीखने को यहाँ मिलेगा। ये इसका पूरा कॉन्सेप्ट है CIVILENGINEERING गुरुकुल का। I think ये अभी तक में मुझे नहीं लगता कि किसी ने इस तरीके का सोचा होगा या फिर किया होगा, तो डेफिनेटली हो सकता है। मेरे अकॉर्डिंग ये मेरा आइडिया यूनिक था और लगभग लगभग इसमें 70 बच्चे इसमें ट्रेनिंग कर रहे हैं और सक्सेसफुली कर रहे हैं, तो वो अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। तो इसलिए आपको भी मैं ये कॉन्फिडेंस दे सकता हूँ कि दोस्त जो आप सीखोगे सब कुछ एकदम प्रोफेशनल सीखोगे और ये पता रहेगा कि हाँ यार इसको कैसे यूज करना है। This is all about from my side. अब क्वेश्चन शुरू होता है आपके तरफ से, पूछो कोई डाउट है तो माइक ऑन कर सकते हो, पूछ सकते हो।
हेलो।
हेलो, हाँ जी मंजुनाथ।
हेलो सर, आवाज़ आ रही है?
यस यस, बिल्कुल आ रही है।
सर बहुत अच्छा प्रेजेंटेशन था आपका और शॉर्ट भी था।
ओके ओके, हाँ
मेरा एक डाउट है कि ये जो नॉलेज मिलेगा हमें आप 4 मंथ्स में, तो इससे how can we be different from the person who has done MTech?
करेक्ट,
क्योंकि कंपनीज में क्या होते हैं, प्रेफर करते हैं कि एमटेक डिग्री हो, भले उसका नॉलेज हो या ना हो, but his resume is get shortlisted based on that MTech term.
Correct,
तो
बोल।
हाँ सर, यही क्वेश्चन था कि मतलब कैसे कॉम्पीट कर।
ओके ठीक है। देखो सबसे बड़ी बात क्या होती है कि एमटेक हो या फिर बीटेक हो, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होता है दोस्त कि अभी मैं भी कंपनी अपना चला रहा हूँ, ठीक है, मेरे खुद का कंस्ट्रक्शन का काम है। अभी अभी आपके मीटिंग से पहले मैं अभी गया था विमान नगर में, तो वहाँ पर एक लड़के को हायर करने के लिए गया था और वो लड़का जो है वो अभी बीम में काम कर रहा है, ठीक है। मैंने उससे ये नहीं पूछा कि पहली बात तो मुझे पता था उसने डिग्री कर रखी है, मैंने उसको बोला कि भाई मेरा ये काम है, तुम क्या कर लोगे क्या, ठीक है।
तो वो सबसे बड़ी बात क्या होती है कि आपको आपके अंदर से कॉन्फिडेंस रेज होना चाहिए, आपको ये प्रोफेशनल प्रूफ करना पड़ेगा कि यार देखो जो भी आप सर्च कर रहे हो, ठीक है, मेरे पोर्टफोलियो को एक बार आप देख लो, जो हमारा पोर्टफोलियो होता है वही सब कुछ बता देता है। तो हम ऐसी पोर्टफोलियो आपको तैयार करवाते हैं जिसको देखने के बाद सामने वाले के अंदर कॉन्फिडेंस रेज हो जाता है कि हाँ यार ये कर लेगा, चाहे जो इंसान हो, अगर वो कॉन्फिडेंस सामने वाले के अंदर प्रूफ कर दिया कि यार ये मेरे को ये बहुत अच्छे से आता है और आप उसको कोई प्रोजेक्ट आपको मिलता है, आपने करके उसको दिखा दिया, तो वहां पर डिग्री डजेंट मैटर्स। अगर डिग्री मैटर्स करता तो हर एक एमटेक वाला, अगर डिग्री मैटर करता तो हर एक एमटेक वाले के पास जॉब होती, ये तो सच नहीं है ना
यस।
सब, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट होता है नॉलेज मैटर्स। कुछ कंपनियों की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होती है मास्टर्स, रीजन ये होता है कि उनके पास लाइसेंस नहीं होते खुद के, तो मास्टर्स वालों को हायर कर लेते हैं तो उनको लाइसेंस की एलिजिबिलिटी मिल जाती है, तो वो एक प्लस पॉइंट हो जाता है उनके पास, और कोई रीजन नहीं होता है। आप जॉब सर्च करो गूगल पे, staad.pro पे, आपको 70% मिलेंगे जिसमें मास्टर्स और क्या बोलते हैं बीटेक दोनों एलिजिबल हैं। केवल 30% ऐसी होंगी जिनके यहाँ केवल मास्टर्स अप्लाई करते होंगे। ये है सर, आप चेक कर सकते हो, रेशियो हमने चेक कर रखा है।
और सर एक और क्वेश्चन था कि ये जो स्ट्रक्चर्स करियर है इसमें ग्रोथ प्रोस्पेक्ट कैसे होते हैं?
हाँ
एक तो हम खुद का कंसल्टेंसी चालू कर सकते हैं, but let's say if I don't have that much finance to start my own consultancy, then अगर जॉब का कॉर्पोरेट लैडर है तो उसमें कौन से कौन से डेजिग्नेशन आते हैं?
correct,
If I am starting from, हाँ बीटेक से चालू कर रहा हूँ, फिर अगर बीच में अगर मतलब अगर बीच में कोई एक ऐसा पॉइंट आ जाएगा कि वो लोग मुझे बोल देंगे कि यार you should do MTech, so then only we can appoint you as a senior head या वो सब, तो उसमें कैसे?
ठीक है, सबसे करेक्ट करेक्ट, ठीक है। पहली बात तो ऐसा होता नहीं है, आपको ये पता होना चाहिए कि जो आपका 5 ईयर का एक्सपीरियंस होता है एज लाइक बीटेक के बाद अगर आपने 5 ईयर का एक्सपीरियंस गेन किया हुआ है, that is equivalent to masters. अगर कोई बोलता है कि भैया इसके बाद आपको ये करना पड़ेगा, तो पहली बात तो वो बेवकूफ है, क्योंकि उसको ये नहीं पता है कि 5 year in structures is equal to masters, वो दोनों का एक्सपीरियंस सेम हो जाता है। रही बात कि आप किस तरीके की प्रोफाइल्स में जॉब कर सकते हो, तो आप प्रोफाइल्स जो स्टार्ट होती है इसकी सबसे बेसिक अगर आपका नॉलेज है तो आप स्ट्रक्चरल ड्राफ्टमैन से स्टार्ट करते हो, पहला स्टेप ये होता है। अगर थोड़ा भी अच्छा है तो आप as a junior structure engineer hire होते हो, और उसके बाद और अच्छा है तो आप एक स्ट्रक्चर इंजीनियर के प्रोफाइल पर हायर होते हो, थोड़ा और बेस्ट हो तो आप सीनियर स्ट्रक्चर इंजीनियर के प्रोफाइल्स पर हायर होते हो। इसके बाद सही तरीका ये होता है कि आपको यहाँ तक में ऐसी थोड़ी बहुत जर्नी स्टार्ट कर लेनी चाहिए, इतने कॉन्टेक्ट्स बना लेने चाहिए सीनियर स्ट्रक्चर इंजीनियर बनते बनते कि आपके अंदर में 2-4 बच्चे होने चाहिए जिनको आप ट्रेंड भी कर रहे हो कि इन the sense कि आप हमारी कंपनी में आ जाओ, उसके साथ ही साथ आपका नेटवर्क बिल्ड हो जाना चाहिए कि भाई अब हम अपना भी कर सकते हैं। देखो क्या होता है, कभी भी लोग बोलते हैं बिजनेस करने के लिए पैसा लगता है, ये बिल्कुल गलत है, ठीक है। आज के टाइम में बिजनेस लगने के लिए कोई पैसा नहीं लगता है, केवल 2000 रुपए का कमरे का किराए का कमरा लगता है, काम आपको खुद से आता है, ठीक है। तो अब बेसिक लेवल से काम आप स्टार्ट कर सकते हो, कोई भी खर्च नहीं। इवन अगर मैं बोलूँ इंटरप्रेन्योर बनने के लिए तो सबसे अच्छा तरीका जो मैंने अपनाया वो शायद अच्छा है, जॉब के साथ इवनिंग में थोड़ा मेहनती बन जाओ, ठीक है। इवनिंग में आप एक्स्ट्रा करो, सैटरडे संडे को एक्स्ट्रा करो, ठीक है। थोड़ी सी आंखें अंदर चली जाएंगी, थोड़ा सा चेहरा काला हो जाएगा, लेकिन जब पैसे आ जाएंगे सब बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से कर सकते हो Manjunath।
Okay, thank you sir.
Okay, most welcome, ठीक है। तो इसमें हम लोग ट्रेनिंग में ऐसा नहीं कि सिर्फ मैं आपको किताबी कीड़ा बनाऊंगा, नहीं, मैं आपको प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ, जैसे अभी कर रहा हूँ ऐसे ही आप डेली इंजॉय करते हो, ठीक है। मेरा स्टूडेंट यहाँ पर आनंद है, जानता है ये कि मतलब हम लोग नॉलेज ज़्यादा शेयर करने की कोशिश करते हैं, वो भी जो प्रैक्टिकल रहता है। और किसी कोई क्वेश्चन है तो आराम से पूछो।
Good evening sir.
Good evening ji, good evening Ranjeet.
Sir मैं रंजीत कुमार सिंह बोल रहा हूँ पंजाब से।
करेक्ट,
हाँ सर, मैं एक्चुअली यहाँ पे जॉब भी करता हूँ प्राइवेट सेक्टर में, और जॉब के साथ मैं पार्ट टाइम एमटेक भी कर रहा हूँ।
वेरी गुड. देखो एक चीज, एक मिनट रोकना चाहूंगा, इसने क्या दिमाग लगाया, बहुत अच्छा, आपने जॉब स्टार्ट कर लिया, इसके साथ ही साथ पार्ट टाइम मास्टर्स डाल दिया कहीं ना कहीं से, और उसका वो भी कंप्लीट हो रहा है।
तो
हाँ अब बोलो रंजीत।
हाँ सर, एक्चुअली मैं बीटेक पास आउट हूँ 18 का, उसके बाद से मैंने जॉब अपना शुरू कर दिया था और मेरी प्लानिंग शुरू से ही थी एमटेक की।
वेरी गुड,
तो सर ऐसा है कि अभी हाल फिलहाल में थोड़ा कुछ इंसिडेंट्स ऐसे हो गए हमारे मतलब कंपनीज को लेकर के, तो फिर मेरे जो सीनियर हैं वो उन्होंने मुझको गाइड किया कि आप गवर्नमेंट जॉब्स की तरफ स्विच कर लो। तो सर ऐसा पॉसिबिलिटी है कि मैं अपना गवर्नमेंट जॉब मतलब CIVILENGINEERING फील्ड में ही गवर्नमेंट जॉब करते हुए खुद का अपना कंसल्टेंसी किसी भी तरीके से रन कर सकता हूँ क्या सर?
बिल्कुल रन कर सकते हो। देखो क्या होता है रंजीत, अगर मान लो मैं
लीगली लीगली सही है सर, वो लीगली सही है?
नहीं, इसमें लीगल की नीड नहीं है ना, लीगल की नीड नहीं है ना, ठीक है।
<laughs> Okay sir.
अगर मैं एक कंपनी रन कर रहा हूँ, ठीक है, सपोज मैं एक जॉब में असिस्टेंट इंजीनियर हूँ, ठीक है, मैंने रंजीत को हायर कर लिया और रंजीत मेरे को ट्रस्टफुल इंसान लगे इंटरव्यू के दौरान, मैंने रंजीत को बोला कि रंजीत मैं आपको डेफिनेटली हायर कर रहा हूँ और साथ ही साथ आपकी डिग्री को भी यहाँ पर मैं लगाऊंगा, क्योंकि मैं अपनी डिग्री को यहाँ पर नहीं लगा सकता हूँ एज ए लाइक बोल सकते हो लीगल वाइज, ठीक है।
यस।
तो प्रॉब्लम क्या है, अगर रंजीत काम कर रहे हैं हमारी कंपनी में, रंजीत के साथ 8-10 लोग और काम कर रहे हैं, ठीक है, कंपनी मेरे नाम से रजिस्टर्ड है, सिर्फ लाइसेंस रंजीत का है, प्रॉब्लम क्या है, हो सकता है कल को रंजीत धोखा दे दे, ठीक है, कल इनको दूसरा ऑफर मिल जाए, तो आतिश है वहां पर, आतिश को मैं हायर कर सकता हूँ, अश्मिता को हायर कर सकता हूँ, there are different different employees मैं तैयार कर सकता हूँ ना, ठीक है। और ये लीगल है, क्योंकि अगर आप अपने लाइक नाम पे नहीं चला रहे हो, प्लस आपके पास एक्स्ट्रा टाइम है, तो आप ऐसे कुछ बच्चों को हायर करके काम करो, क्या दिक्कत है।
मैं समझ, ये तो बात सर मैं समझ रहा हूँ, लेकिन मैं अपने मतलब अपने जो स्ट्रक्चर का मुझे लाइसेंस कल को मिलता है उसके बिहाफ पे मैं नहीं कर सकता।
नहीं, उसके बिहाफ पे अगर आपका चेकिंग हो गई आपके नाम पे तो प्रॉब्लम होगा, ठीक है।
ओके।
आप काम खुद के नाम पे करिए, सिर्फ स्टैंप दूसरे का मारिए,
ओके सर, मतलब मुझको एक कोई ऐसा ना ऐसा बंदा चाहिए जिसके नाम पे मैं स्टैंपिंग कर सकूं।
ठीक है, मुझे मेरी कुछ दिन पहले अभी मतलब अभी मैंने बंद कर दिया है, मैंने मेडिकल का बिजनेस स्टार्ट किया था, ठीक है, थोड़े बहुत मैं बिजनेस करता हूँ, ठीक है।
Okay
तो अब मेडिकल के बिजनेस में मेरे पास दवाई का लाइसेंस नहीं है, मतलब बी फार्मा मैंने नहीं किया है। तो मेरे मौसी का लड़का था तो मैंने उसको 5000 पे कर देता था, और ऑफकोर्स वो अपना आदमी था तो हम मेडिकल स्टोर चलाते थे और थोड़ी बहुत अच्छी अर्निंग भी की थी हमने।
okay.
तो कुल मिला के अब दिक्कत क्या हुआ है, वो कहीं ना कहीं वो सिप्ला में जॉब कर रहा है, तो उसके वजह से कहीं ना कहीं हमारा काम भी तो हो रहा है ना, ठीक है, और हमारा Income भी हो रहा है, तो ऐसा कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है।
Yes sir. और जो भी सर टैक्सेशंस वगैरह है वो अदर इनकम में हम लोग डाल के वैसे कर सकते हैं वो मतलब।
आपके फैमिली में आपके 10 मेंबर होंगे ना, आपके कल को शादी करोगे आपकी वाइफ होगी ना, उसके नाम पे आप अपना सारा कुछ चला सकते हो, ठीक है, this is eligible,
Yes. Yes. Okay okay, thank you sir, thank you very much.
ठीक है, okay, most welcome. किसी और को कोई डाउट है पूछो आराम से। अरे Hello, हाँ जी
Hello sir. सर कॉर्पोरेट का वर्क एक्सपीरियंस और सैलरी ग्रोथ के बारे में कुछ बताइए।
ओके। देखो कॉर्पोरेट पे जो वर्क एक्सपीरियंस होता है वो कैसे होता है उधर कि आप किस तरह की कंपनी में काम कर रहे हो, सबसे इंपॉर्टेंट। कई लोग क्या जज कर लेते हैं, जैसे कि मान लो कहीं पर ओपनिंग निकला हुआ है, वहां पर 15 या 20 हजार रुपये सैलरी है, तो उनको लगता है कि यही सैलरी स्टैंडर्ड है और इसी सैलरी को सभी लोग पे करते हैं। ऐसा नहीं होता है। सैलरी हमेशा 3 पार्ट में डिवाइड होती है। मैं फ्रेशर से स्टार्ट करता हूँ। तो फ्रेशर अगर किसी एक बहुत ही छोटी कंपनी में, ठीक है, जिसको मैं अपनी अपनी कंपनी में बोल सकता हूँ, हमारी जैसे कंपनियों में अगर काम करता है एज ए फ्रेशर कोई भी बंदा, तो उसको मैं 3.6 का पैकेज नहीं दे सकता हूँ, क्योंकि मेरी कंपनी के भी कुछ स्टैंडर्ड है, डेफिनेटली हम जितना अर्न करेंगे उसके हिसाब से पे करेंगे। तो मेरी कंपनी में अगर कोई आता है तो मैं उसको 12 से 15 हजार रुपये पे करूंगा एज अ फ्रेशर। फ्रेशर की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, 12 से 15 हजार रुपये। लेकिन ऐसे ही अगर कोई मेरा दोस्त है और उसकी कंपनी मिड लेवल की कंपनी है, मतलब उसका टर्नओवर अगर बोलो तो एक करोड़ से 10 करोड़ के बीच में अगर उसका टर्नओवर हो रहा है तो डेफिनेटली मिड लेवल की कंपनी है। तो वहां जब आप काम करते हो तो ये फिक्स रहता है कि वहां पर जो सैलरी का रेंज रहेगा वो 15 से 20 हजार रुपए का सैलरी का रेंज रहेगा। सेम फ्रेशर की बात कर रहा हूँ, फ्रेशर हमारे यहाँ पर कह पा रहा था 12 से 15 हजार रुपए, और जो मेरे दोस्त है जिसकी कंपनी मिड लेवल की है उसके यहाँ वो 15 से 20 हजार रुपए पा सकता है। और वही लड़का अगर किसी, मेरा एक और दोस्त है जो एक एमएनसी चलाता है, बहुत बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी है उसकी, ठीक है, और उस बहुत बड़ी नहीं मतलब बड़ी है, जैसे कि एक ब्रांच यहाँ, एक ब्रांच मान लो यूएस में है, ऐसे इस तरह की अगर 2-3 ब्रांचेस हैं उसके, तो वहां पर सैलरी का रेंज जो रहेगा वो रहेगा 20 से 25 हजार रुपए। और यहीं पर उससे जब ऊपर की कंपनी होती है, ऐसी एमएनसी जिसके हर जगह पर ब्रांच है, जैसे दार है, ठीक है, ऐसे ब्लैक एंड बीच है, ऐसी कुछ कंपनियां हैं, इन सब कंपनियों में काम करता है, तो वही लड़का 25 से 35 के रेंज में आ जाता है, ठीक है, 3.6 तक के पैकेज आराम से वो गेन करता है। लेकिन कंपनी के वैल्यूएशंस पे देखो, कभी भी कोई भी कंपनी कैसे सैलरी पे करती है उसका एक रूल होता है सैलरी पे करने का कि जितना टर्नओवर हो रहा है, ठीक है, टर्नओवर होने के बाद उसका सैलरी स्लैब होता है 5% टू 10%। अगर उसको 1 लाख रुपए का बेनिफिट हो रहा है, एक एग्जांपल ले रहा हूं, 1 लाख रुपए का बेनिफिट हो रहा है मंथली, तो वो 5 से 10,000 रुपये ही केवल पे करेगा, ठीक है। और अगर उसको 20 लाख रुपए का या फिर 10 लाख रुपए का हो रहा है तो डेफिनेटली वो क्या करेगा, लगभग 1 लाख रुपए तक का वो इन्वेस्टमेंट करेगा अपने सैलरी पे। तो इस डिपेंड कि आप किस लेवल की कंपनी पे किसान काम कर रहे हो। अभी एक लड़का था, ठीक है, वो एक कंपनी है किंडर जॉय, आप लोगों ने चॉकलेट खाया होगा किंडर जॉय का बचपन में, हमारे टाइम पे था नहीं, हो सकता था भी तो हमारा बजट नहीं था, क्योंकि 40 रुपए की छोटी सी चॉकलेट देता है। तो वो चॉकलेट की कंपनी में एक लड़का था, वो ऑफिस बॉय था, ठीक है। तो हमारी कंपनी से सटी हुई इसकी कंपनी थी, तो हम चाय पी रहे थे हम लोग ऐसे ही, तो आया था वो, तो उससे बातें होने लगी। तो मैंने पूछा तेरी सैलरी क्या है, तो उसने बोला कि सर मेरी सैलरी 24,000 है। मुझे हंसी भी आई क्योंकि मेरी सैलरी तब 25 थी और वो ऑफिस बॉय था, हम सिविल इंजीनियर थे। तो अब उसकी 24 क्यों है ऑफिस बॉय की, क्योंकि मेरे कंपनी में जो ऑफिस बॉय था उसकी सैलरी थी 12,000 रुपये, ठीक है। क्यों? क्योंकि हमारी कंपनी के टर्नओवर के हिसाब से 12,000 रुपये सूटेबल था ऑफिस बॉय के लिए। लेकिन किंडर जॉय जो है वो डेफिनेटली उसके यहाँ जर्मनी के इंजीनियर्स आके यहाँ पर पुणे मगरपट्टा में काम कर रहे हैं, तो उसके हिसाब से उसका सैलरी रेंज है। तो इस तरह से सैलरी डिपेंड करता है किसान। समझ में आया क्या, किस लेवल की कंपनी में काम कर रहे हो उस तरह का पैकेज आपका होगा। अमन सिद्दीकी, Hello, हाँ जी,
Hi sir. हाँ सर, मुझे 7 साल का एक्सपीरियंस है, जिसमें सर साइट का है 1 साल 2 साल, मैंने आपको पहले ही बताया था, और बिम का है 2 साल।
करेक्ट, correct correct correct
उसके बाद लास्ट 3 साल से सर मैं ऐसी इंडस्ट्री में आ गया था जिसका कोई रेलेवेंट एक्सपीरियंस नहीं है, जैसे सोलर इंडस्ट्री में काम कर रहा हूँ।
करेक्ट
अब मैं अपने वापस मेन इंडस्ट्री में आना चाह रहा हूँ, चाहे स्ट्रक्चर डिज़ाइन हो या बिम हो या साथ में चले।
करेक्ट
तो सर अब जैसे अगर हम कंपनी में इंटरव्यू देंगे आपके कोर्स के बाद, तो वहाँ हम सर ये बोल सकते हैं कि हमने रियली में प्रोजेक्ट किए हैं किसी कंपनी में, मतलब पूरे 7 साल हमने काम किया है, ये इतना कॉन्फिडेंस और अगर इतना वर्क हम कर लें तो।
correct, yes, करेक्ट करेक्ट. देखिए इसमें कैसा होता है कि आप जिस कंपनी में काम कर रहे हो उस कंपनी का नाम बताना,
जी जी सर। अभी मैं सर वर्चुअल एम्प्लॉय में हूँ नोएडा में।
वर्चुअल एम्प्लॉय पे है, ठीक है। तो उस कंपनी के ढेर सारे काम होंगे तो फिक्स है, ठीक है, ढेर सारे काम होंगे, हमारा सेक्टर अलग हो सकता है, राइट।
हाँ जी।
तो अब इनके जो कंपनी है, ठीक है ना, आपको पता है इतने लोग यहाँ पर लगभग 28-25 लोग हैं हम लोगों को कुछ पता नहीं है कि एक अपनी कंपनी में करते क्या है।
जी। हम्म, हम्म,
जो ये जॉब डिस्क्रिप्शन लिख के देंगे हमको, उसी हिसाब से मैं जज कर पाऊंगा कि अमन क्या काम करते हैं, करेक्ट है।
बिल्कुल।
तो अब अमन ने मान लीजिए कि लिखा कि मैं बीम के काम करता हूं, भले ही बीम का काम नहीं करते ये, तो मैं कैसे चेक करूं कि अमन फेक है कि रियल है? मैं तुरंत अमन से क्वेश्चन पूछूंगा कि अमन आप बीम में काम करते हो तो आपको एलओडी का तो पता ही होगा, तो आप बताइए एलओडी 400 में क्या हम लोग काम करते हैं।
राइट।
अगर अमन एक्सप्लेन कर देते हैं तो डेफिनेटली अमन जो एक्सप्लेन कर रहे हैं that mean कि प्रूफ हो रहा है कि अमन वही काम कर रहे हैं, ठीक है। तो कोई भी कंपनी में आप काम कर रहे हो उसका कोई वो नहीं होता डेफिनेटली, हाँ वो कंपनी में वो रिलीवेंट उससे काम होना चाहिए। तो अगर आप एक्सप्लेन कर रहे हो, देखो कई कई कंपनी, एक लड़का है अमित करके है, तो शायद वो रिकॉर्डिंग को देखेगा भी, तो वो एक बहुत बड़ी एमएनसी में था पुणे के, लेकिन वो अपने कॉलेज के प्लेसमेंट से था, लगभग 8 साल तक था वहाँ पे। तो उसको क्या हुआ कि उसको डाल दिया, धीरे धीरे क्या कर दिया, उसको मैनेजमेंट में डाल दिया।
अब वहां पे क्या हो गया कि उसको वो स्टार्टिंग में क्या था बीम पे, उसको टेक्निकलिटीज भूलते भूलते सब भूल गया, टेक्निकल autocad भी उसको सही से याद नहीं रहा।
राइट।
तो अब करे क्या वो, डेफिनेटली उसको एक टाइम के बाद सैलरी पाना है अच्छी तो स्विच करना है, लाइक तुम्हारे जैसे ही कुछ कंडीशन उसका भी था।
<laughs>
तो फिर उसने क्या किया, तो फिर उसने मुझसे पूछा, तो मैंने उसको बोला कि तुम पहले तो बीम अच्छे से सीख लो, ठीक है, और सीखने के बाद क्योंकि ये सबको पता है कि तुम्हारी जो कंपनी है, नाम नहीं डिस्क्लोज करूंगा, तुम्हारी जो कंपनी है इस पे काम करती है। उसने बोला ये सर खूब अच्छे से करती है। मैंने बोला अब तुम जॉब डिस्क्रिप्शन में ये मत डालो कि वहां पे मैं मैनेजमेंट का काम कर रहा था, BOQ निकाल रहा था, उसके जगह डालो कि मैं बीम का काम कर रहा था, ठीक है। आप बिलीव नहीं करेंगे, अभी अभी उससे बात हुई क्योंकि वो उसको दो और बच्चे की जरूरत है, तो बोला सर अभी उसका अच्छे से प्लेसमेंट हो गया और वो एक फिर से दूसरी MNC में काम कर रहा है विथ गुड ग्रोथ, समझ गए।
राइट।
तो इस तरीके से कर सकते हो अमन। ओके,
ठीक है सर, thank you. और बस सर सैलरी का थोड़ा सर मुझे रहता है कि अभी जैसे सैलरी हमारी मीडियम लेवल पर आ गई है, जैसे 50-60 अराउंड हो गई है, लेकिन जैसे स्ट्रक्चर डिजाइन के अगर फ्रेशर आपके यहाँ से शुरू करते हैं तो 15, 20, 25 इस हिसाब से, तो मेरी जैसे सैलरी भी बढ़ी रहे इस हिसाब से मुझे शुरू करना है।
करेक्ट, हाँ करेक्ट। देखो सीधी सीधी बात है कि तुम अगर मैं तुमको हायर कर रहा हूँ, ठीक है, और तुम मुझे मल्टीपल स्किल्स में यूज में आ रहे हो, ठीक है। अभी मैं किसी से बात कर रहा था तो वो ऐसी कुछ बात कर रहा था कि सर मेरी सैलरी नहीं बढ़ रही।
राइट।
मैंने कहा क्या क्या सीखे हो, तो बोला सर मैं autocad पे काम करता हूँ। मैं कहा कभी बढ़ेगी ही नहीं, क्यों, मुझे कितना बेनिफिट तुम दोगे autocad के बेस पे, समझ गया। मैंने कहा तुरंत स्किल्स ऐड करो। तो अगर आप अमन, अगर सपोज आपकी सैलरी 60,000 अप्रॉक्स 60,000 है, तो मान लीजिए आप 80 आप लेना चाहते हैं, कोई बुराई नहीं है 80 लेने में, लेकिन 80 के लेवल के आपको काम सबमिट करने पड़ेंगे, ठीक है।
राइट।
तो आपको इतना एक्सपीरियंस दिखाना पड़ेगा, इतना वर्क का परफॉर्मेंस दिखाना पड़ेगा कि वो उसको मैच कर पाए, समझ गए।
जी।
तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर क्या बोलते हैं, जैसे भी रेस्टोरेंट्स 5 स्टार होटल होते हैं, तो 5 स्टार होटल का अगर आप, मैं जा रहा हूँ 5 स्टार होटल में और उसके चाय के चारों तरफ मक्खी गिर रही है, तो मैं उसको 250 रुपये क्यों दूंगा एक चाय का, ठीक है, उसके जगह मैं टपरी पे पी लूंगा। तो अगर आप 5 स्टार होटल का पैकेज लेना चाहते हो तो 5 स्टार होटल की फैसिलिटीज आपको देनी पड़ेंगी, ये कॉन्सेप्ट रहेगा।
ठीक है सर, तो आपसे सर यही एक्सपेक्ट करते हैं बड़े प्रोजेक्ट इस तरह से कराइएगा जो अपना वर्क एक्सपीरियंस दिखा सकें हम।
आपको मैं इतना बड़ा प्रोजेक्ट कर दूंगा कि इतना बड़ा प्रोजेक्ट दे दूंगा कि आप बोलोगे सर ये मेरे से होगा ही नहीं, ठीक है, क्योंकि बहुत बड़ा प्रोजेक्ट मेरे पास रखे हुए हैं, ठीक है, तो उसका टेंशन नहीं है, ठीक है।
Thank you sir, thank you, thank you very much sir.
चले, okay, most welcome. Okay, already ये इनरोल है अपने कोर्स में, तो कोर्स में इनरोल करने के लिए आप लोग क्लास के बाद क्या करना है, DM कर देना मुझे। चलो और लोग क्वेश्चन पूछो फटाफट, किसी का है क्वेश्चन? देखो ये अच्छा मौका है यहाँ पर आंसर पूछो। यस अस्मिता, ओके, आनंद बोल रहे हैं सर मेरा क्वेश्चन। कोई भी क्वेश्चन पूछ सकता है जिसका भी क्वेश्चन है। इन्होंने एक
सर एक्चुअली मैं autocad पे एज अ स्ट्रक्चरल ड्राफ्टमैन काम कर रही हूँ।
करेक्ट
स्ट्रक्चर की ड्राफ्टिंग करती हूँ मैं उससे, और स्ट्रक्चरल और आर्किटेक्चरल दोनों वर्क मैं करती हूँ।
करेक्ट,
और साथ ही साथ जो अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट होता है मैं उससे भी वर्क करती हूँ। अभी जस्ट फिलहाल में मैं शाहपुर जी पालनजी में इंटरव्यू दी हूँ और वहाँ से Do you expect?
वहां से आगे नेटवर्क कट गया था, वहां से आगे कंप्लीट करो,
अच्छा, आप तो सैलरी कितना एक्सपेक्ट करती हो?
वहां।
और अभी मैं जिस कंपनी में काम कर रही हूँ बहुत छोटी कंपनी है, वहाँ पे मुझे एटलीस्ट 2 इयर्स से मैं वहाँ वर्क कर रही हूँ और वहाँ मेरा मेरा सैलरी ग्रोथ नहीं हो पा रहा।
करेक्ट करेक्ट
अभी भी मुझे वहाँ 12 ही मिलती है।
करेक्ट
तो यहाँ पे मैं क्या आंसर करूँ उन्हें? और वहाँ जो सापुर जी पालुन जी कंपनी है वहाँ पे एज अ बिलिंग इंजीनियर मुझे हायर कर रहे हैं।
करेक्ट, ठीक है।
तो।
पहली बात तो एक है कि आप ठीक है माइक बंद कर दिए, मैं समझा देता हूँ, क्योंकि माइक से क्या होगा तो बैकग्राउंड की आवाज़ आ सकती है। तो हाँ, बहुत अच्छा क्वेश्चन है इनका। तो देखो क्या होता है, कभी कभी हम लोग के साथ ग्रोथ का मेन प्रॉब्लम पता है क्या होता है, ठीक है। कभी कभी ऐसे होता है ना कि हम लोग सपोज हम लोग किसी बिल्डिंग पे चढ़नी है, ठीक है, बिल्डिंग की हाइट पे चढ़नी है, पीछे देखो मेरे बैकग्राउंड बहुत ढेर सारी बिल्डिंग्स है। सपोज मैंने मुझे हाइट पे चढ़ना था, ठीक है, हाइट पे चढ़ना था, और I think height वाली सबसे बड़ी बिल्डिंग ये वाली दिख रही है मेरे स्क्रीन पे, जो आपको दिख रही है मे बी सबसे कॉर्नर पे ये वाली बिल्डिंग सबसे हाइट पे दिख रही होगी। तो मुझे हाइट पे चढ़ना था, बट मुझे पता नहीं था कौन सी बिल्डिंग का हाइट कितना ज्यादा है, ठीक है। तो मैंने क्या किया, पहले इस वाली बिल्डिंग पे चढ़ना स्टार्ट किया, और चढ़ते चढ़ते सपोज मैं मिड पे आया, तो मुझे अचानक से रियलाइज हुआ कि यार ये बिल्डिंग से मैं एकदम हाइट पर नहीं पहुंच सकता हूँ जहां मुझे पहुंचना है। फिर मैं नीचे उतरा, फिर उसके बाद दूसरी बिल्डिंग पर मैं चढ़ा, फिर मुझे महसूस हुआ यार ये भी नहीं है। फिर मैं मिडिल वाली बिल्डिंग पर आया और ऊपर चढ़ते चढ़ते याद आया यार ये भी बिल्डिंग नहीं है जिस बिल्डिंग पर मैं चढ़ना चाहता हूँ। तो क्या हो गया, 1 साल, 2 साल, 3 साल, हो सकता है 5-6 साल हमको लग जाती है हाइट को देखने में, और लास्ट में 6वें साल हमको रियलाइज हुआ कि यार हाइट वाली बिल्डिंग तो ये वाली थी, अगर इस पे चढ़ा होता तो हमारा काम अब तक हो गया होता। तो एक्चुअली में अगर ग्रोथ की बात की जाए तो इन सब बिल्डिंगों में जितना हमारा टाइम गया है, अगर यही टाइम हम सिर्फ एक बिल्डिंग पर किए होते तो आज हम शायद इस बिल्डिंग के ऊपर होते, क्योंकि इसका आधा इसका आधा बराबर ही तो इतना होगा। तो इस बिल्डिंग पर पहुंचने के लिए डायरेक्ट अगर यही ग्रोथ मिल गया होता, यही हमें किसी मेंटर ने बता दिया होता कि भाई यही सीढ़ी है जो सबसे हाईएस्ट जाती है, बस क्या काम था, आप फट से पहुंच जाते। और इसी चीज का प्रॉब्लम हो गया अस्मिता आपके साथ अभी होने वाला है। आपने क्या किया, एक छोटी बिल्डिंग से स्टार्ट किया अपने करियर को, आपको दिखा कि यहाँ पर ग्रोथ नहीं हो रही है, आपने चेंज करना चाहा, बहुत अच्छा किया, थोड़ा सा लेट कर दिया, क्योंकि 2 साल अगर आपको लग रहा है ग्रोथ नहीं हो रहा तो नहीं रुकना चाहिए, 1 ईयर is sufficient. फिर भी जब जागा तभी सवेरा। तो अब क्या हो सकता है कि अब इनको चढ़ना है हाइट पे, तो ये जो गलती पहली बार कर दी इन्होंने कि 2 साल वेट कर लिया, तो वही गलती इनका फिर से होने वाला है कि अब ये क्वांटिटी एंड एस्टिमेशन पे जाने वाली है, ठीक है। एक्चुअली में वहां इनको जाना नहीं है, इनको जाना है एक हायर पैकेज पे, वही वाली बिल्डिंग है जो ये इधर जा रही है, लेकिन ये सोच रही है कि यार अब इसमें तो कुछ हो नहीं रहा है, इसमें चले जाएं, ठीक है, थोड़ा बुरा लगेगा तो मैनेज कर लेना, ठीक है, पानी पी लेना, गुस्सा शांत हो जाएगा, ठीक है, मजाक कर रहा हूँ। तो इस वाली बिल्डिंग पे इनको पहुंचना था, लेकिन अब फिर से दूसरी बिल्डिंग पे चढ़ने की सोच रहे हैं, क्योंकि वो क्वालिटी एंड समथिंग जो इन्होंने बताया इस प्रोफाइल का है। तो प्रॉब्लम ये होगी कि एक साल बाद इनको रियलाइज होगा यार मुझे इसमें तो करना ही नहीं था, तो फिर से तीसरे साल इनको फिर से आना पड़ेगा और हो सकता है फिर से वही सैलरी ग्राफ नीचे से स्टार्ट हो जाए। तो मैं आपको ये बोलूंगा अस्मिता कि अगर आपके पास स्ट्रक्चरल ड्राफ्टमैन का प्रोफाइल का नॉलेज है, that mean आपको स्ट्रक्चर्स का काफ़ी कुछ आता है, आपको लैपिंग आता है, आपको जॉइंट्स आता है, आपको लाइक हैंगर बार्स लगाना आता है, आपको किस तरीके से सेकेंडरी बीम और प्राइमरी बीम दिखाना है, रेनफोर्समेंट दिखाना, सब आपको आता है। आपके लिए सबसे अच्छा है कि आप staad.pro सीखो और staad.pro सीखने के बाद किसी एक बिल्डिंग के लाइक उस प्रोफाइल पे लगो जिस प्रोफाइल में आपको एक्चुअली में नॉलेज है, आपका जो स्ट्रक्चर का नॉलेज है, स्ट्रक्चर ड्राफ्टिंग का नॉलेज है। इसके बाद नेक्स्ट लेवल होता है जूनियर स्ट्रक्चर इंजीनियर, तो अगर आप उस पर जाते हो तो मेरे अकॉर्डिंग ज़्यादा बेटर रहेगा कंपेयर टू जिस कंपनी में, देखो कंपनी कितनी भी बड़ी हो लेकिन अगर जॉब प्रोफाइल अच्छा नहीं है ना तो वो फिर बेकार हो जाता है लॉन्ग टर्म के लिए। स्टार्टिंग में अच्छा लगेगा, पैकेज अच्छा मिलेगा, क्वालिटी मिल जाएगी, पर ग्रोथ जो होती है उसी में मिलती है जिस चीज़ में हमारा इंटरेस्ट होता है। फिर भी अगर तुम वहाँ पर उस कंपनी में जाना चाहते हो तो शापूरजी पालनजी काफ़ी बड़ी कंपनी है, तो वहाँ पर तुम उनको जो सैलरी एक्सपेक्ट कर सकती हो उनको बता सकती हो। अगर वो पुणे जैसे या बड़ी सिटीज़ में है तो उनको 20 से 25,000 तुम रेंज दे सकती हो। रीज़न ये है कि उन कंपनियों को पता है कि हमारे एम्प्लॉय अगर रहेंगे कहीं पर सर्वाइव करने के लिए तो ढंग से उन्हें रहना पड़ेगा, क्योंकि ये भी बताएंगे ना कि हम इस कंपनी में काम करते हैं, तो वो भी कंपनी मैनेज करती है। जैसे कि जहाँ पे मैं रहता हूँ यहाँ पे कुछ लोग रहते हैं, सीरम कंपनी जिसने कोविड की वैक्सीन बनाई थी, आप सबको पता होगा, उसके एम्प्लॉय भी रहती है, तो वो इतना पैकेज दे देते हैं कि वो एक अच्छी लाइफ स्टाइल को मेंटेन कर सके। अदरवाइज अगर वो बहुत ख़राब जगह पे रहेंगे तो अगर वो बोलेंगे मैं एक सीरम कंपनी में काम करता हूँ तो कहीं ना कहीं उस कंपनी की भी तौहीन हो रही है। तो आपको 20 से 25 आप बोलोगे तो मिल तो जाएगा अस्मिता, बट I suggest कि मत जाओ उस प्रोफाइल में, क्योंकि लॉन्ग टर्म में आपको प्रॉब्लम होगी। ठीक है, आपको अभी के लिए बोलूँ तो जूनियर structure engineer पर जाइए। ठीक है, हाँ जी, एक मिनट जस्ट अस्मिता क्लियर हो गया, फिर उसके बाद क्या बोलते हैं,
सर।
Yes sir, yes sir, thank you.
Okay okay, most welcome, चलेगा। दिनेश बोलिए प्लीज, उसके बाद आनंद का क्वेश्चन रखता हूँ।
आ, सर मुझे 6 साल का एक्सपीरियंस है सर।
यस,
और जो मेरा एक्सपीरियंस है सर वो मेरा है ब्रिज एग्जीक्यूशन में है।
करेक्ट करेक्ट
सर मुझे ये जानना था सर, अगर मैंने सर ये जो सारे सॉफ्टवेयर है ये मैंने लर्निंग कर लिए, तो ये सॉफ्टवेयर सर मुझे ब्रिज एनालिसिस और डिज़ाइन करना है उसमें यूटिलाइज हो सकता है सर ये नॉलेज मुझे?
करेक्ट करेक्ट, नहीं,
और दूसरी बात सर, मुझे अगर किसी कंसल्टेंसी में जाना होगा जहाँ पर कंसल्टेंसी इन the sense मतलब जहाँ पे ब्रिज डिजाइनिंग वगैरह हो रहे हैं, तो सर ये मुझे जो मैंने सीखा है वो वहाँ पे मेरा यूटिलाइज हो सकता है कि नहीं हो सकता सर, ये मुझे क्लियर करो।
करेक्ट करेक्ट, जो मैं सिखाने वाला हूँ, राइट?
हाँ सर, हाँ सर।
नहीं, ठीक है, जो मेरा एक्सपीरियंस है, जो मैं पूरा टीच करने वाला हूँ, ये पूरा का पूरा रियल एस्टेट से रिलेटेड है, स्ट्रक्चर से रिलेटेड है, वो भी बिल्डिंग स्ट्रक्चर से रिलेटेड है, तो आपको नहीं सीखना चाहिए। ठीक है, क्योंकि अगर आप सीखते हो तो आपको जो आपका 6 साल का एक्सपीरियंस है उसका कोई भी यूज नहीं आएगा। आपको इसके जगह पे CSI bridge सीखना चाहिए।
ओके।
ठीक है, डेफिनेटली मैं नहीं सिखाता हूँ, नहीं तो मैं जरूर बोलता CSI bridge सीखना चाहिए, जिससे कि आपको उस, जैसे मैंने अभी अस्मिता को क्या बोला कि आपको नहीं जाना चाहिए क्वांटिटी एस्टिमेशन में, ठीक है, क्योंकि अगर वो गई तो उनका ये वाला एक्सपीरियंस काउंट नहीं होगा, और आपका भी सेम पोजीशन है, आपने ब्रिज में एक्सपीरियंस ले रखा है तो आपको ब्रिज के सॉफ्टवेयर सीखने चाहिए, ठीक है, न कि मेरा सॉफ्टवेयर। मेरा सॉफ्टवेयर आपके लिए यूजफुल नहीं रहेगा क्योंकि ये बिल्डिंग का है।
Okay sir, okay sir, thank you sir.
ठीक है, Okay. देखो अभी मेरे को, हाँ जी एक मिनट, जस्ट एक मिनट, एक क्वेश्चन ले लो, उसके बाद सॉरी सुखदास तुम्हारा लेता हूँ, जस्ट आनंद का ले लो, बहुत देर से क्वेश्चन किए हुए हैं, ठीक है। देखो मैं वही गाइड आपको करूंगा जो आपके करियर के लिए बेटर रहेगा। मैं अपने निजी स्वार्थ के लिए इतना स्वार्थी और इतना निष्ठ लेवल का इंसान नहीं हूँ कि आपके करियर के साथ मैं खिलवाड़ करूंगा। जो आपके लिए बेस्ट होगा मैं वही गाइड करता हूँ और वही आगे भी गाइड करूंगा, ठीक है। जो नहीं अच्छा होगा, अगर मुझे लगता है आपके लिए staad.pro अच्छा नहीं है, बिलीव करिए मैं आपको मना कर देता हूँ। ऑलरेडी मेरे बच्चों को पता है मेरे इस नेचर के बारे में। आनंद से बात करते हैं। आनंद बोल रहे हैं कि सर कल कॉलेज में सिविल इंजीनियर और मैकेनिकल इंजीनियर वाले की प्लेसमेंट के लिए टीसीएस और IT sector में आ रहे थे, तो अपना प्रोफाइल ब्रेक कर सकते हैं, IT sector में जॉब करना मेरा कुछ ओके। ये सबसे बड़ी चीज़ होती है टीसीएस के साथ, खासकर से ये प्रॉब्लम है। टीसीएस को चाहिए होते हैं कॉल सेंटर के बच्चे, ठीक है। टीसीएस को चाहिए होते हैं कुछ ऐसे बच्चे जो प्रॉपर सही तरीके से बात कर सके, क्योंकि टीसीएस का आपको नहीं पता, बहुत बड़ा कॉल सेंटर है टीसीएस का, टाटा की ही ब्रेक कंपनी है, और इनको चाहिए होता है कॉल सेंटर वाले बच्चे। तो उसके लिए इनको लगता है कि इंजीनियर सबसे अच्छे होते हैं, क्योंकि हम लोग बात करने में तो आता ही है हम लोग को, तो इसलिए कॉलेजेस से जाके तुरंत फ्रेशर उठा लेते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि उन फ्रेशर्स को ये बहुत अच्छा पैकेज भी दे देते हैं। जनरली तुम्हारा पैकेज होगा 3.3 लाख से 3.6 लाख के आसपास दे रहे होंगे तुमको पैकेज आनंद, जहां पे भी तुम्हारा ये टीसीएस आया होगा तो, ठीक है। ऐसा नहीं कि मेरे में नहीं आया था, हमारे कॉलेज में भी आया था। प्रॉब्लम ये होती है कि जब ये आपको हायर कर लेते हैं तो वहां पर आपको ये ट्रेनिंग पर रखते हैं, ट्रेनिंग के बाद कॉल सेंटर में रख लेते हैं, जहां पर आप hello sir, ji sir, good morning, good evening, और उसके बाद आप लोग के पास फोन आता होगा, कितनी अच्छी अच्छी गालियां देते होंगे आपको पता ही होगा, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं कि इस सेक्टर में एक बार एंट्री तो कर गए पैसे के चक्कर में, बाद में हमको महसूस होता है कि यार हम कुछ टेक्निकल चीज तो कर ही नहीं रहे हैं, जो हमने इंजीनियरिंग कर रखा है, जिसके लिए हम इंजीनियर बने थे, पैशनेट थे, उसका कुछ भी बेनिफिट तो हो ही नहीं पा रहा है। तो फिर क्या होता है, वहां पर हमारा लॉस होने लगता है, और वो लॉस बहुत ज्यादा बड़ा हो जाता है, क्योंकि वहां पर फिर लगता है कि यार अब किस सेक्टर में जाऊं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर कुछ टेक्निकल सीखा नहीं, बैकएंड का काम सीखा, और डेफिनेटली बैकएंड के काम की एक लिमिटेशन है ना, तो उसके बाद बैकएंड के काम में लॉस होने लगता है, और आप 4 से 5 साल के बाद आपको पछतावा होने लगता है, क्योंकि 3.6 के बाद जो नेक्स्ट पैकेज आपको बढ़ने वाला वो 3.8, उसके बाद 4.1, बहुत स्लो स्पीड हो जाती है उसकी, क्योंकि आप टेक्निकल नहीं रह जाते। अब आप वहां से अगर निकलते हो तो आपको कोई CIVILENGINEERING की कंपनी नहीं रखेगी, और नहीं निकलते हो तो ये कब तक जी सर हेलो सर करते रहेंगे। क्योंकि सीधी सीधी बात एक्चुअली बोलूँ क्या कि मेरे पास एक बहुत बड़ा कॉन्फिडेंस है, अगर मान लो मैं किसी कंपनी में काम करता हूँ, तो तुम्हारी बात कर रहा हूँ, अगर तुम किसी कंपनी में काम करते हो और तुम्हारे पास अच्छा स्किल है autocad का, staad.pro का, etabs का, या फिर किसी भी XYZ software का, ठीक है, कल को कंपनी ने बोला कि क्या बोलते हैं ये एम्प्लॉय किसी काम का नहीं है, ठीक है, अगर आपके पास सच में नॉलेज है ना तो आप दूसरा मिनट नहीं लगेगा, आप अपना अपमान नहीं झेलोगे, सीधा रिजाइन डाल के उनको दे के आ जाओगे। रीजन पता है क्या है? रीजन ये है कि आपको पता है कि मेरे पास बेस्ट स्किल है, मैं इनके यहाँ नहीं तो किसी और के यहाँ कमाऊंगा और अच्छा खाऊंगा अच्छे तरीके से।
लेकिन अगर उसी कंपनी में आप काम के जगह पर जी सर जी सर वाले इंसान रहते हो, ठीक है, जिसको हम लोग बोलते थे अपने कॉर्पोरेट लाइफ में कि चाटुकार टाइप के इंसान हो जिसके पास टेक्निकल स्किल नहीं है, तो जब तक वो चाटुकारिता कर रहा है तब तक अच्छा है, एक टाइम के बाद वो भी सामने वाले बोर हो जाएगा, क्या है जी सर जी सर करता रहता है, इसको फायर कर दो। अब ये इंसान होपलेस हो जाएगा क्योंकि इसने टेक्निकल चीजें नहीं सीखी, केवल जी सर सीखा। अब जी सर किस कंपनी में फिर से करेगा पता नहीं। तो मेरे अकॉर्डिंग टेक्निकल स्किल्स को ऐड करना आनंद ज़्यादा बेटर है। और आप दूसरे डोमेन में 3.6 पा रहे हो और अपने डोमेन में 2.8 पा रहे हो, ज़्यादा बेटर 2.8 है, क्योंकि यहाँ से सीखने के बाद आपके पास नॉलेज आ रहा है। दोस्त, नॉलेज से बहुत कॉन्फिडेंस रेज होता है। मैं आपके सामने कैसे हूँ? मैं आपके सामने कॉन्फिडेंस की वजह से हूँ ना, और कॉन्फिडेंस कहाँ से आया? मेरे नॉलेज से आया, ठीक है। तो I suggest कि मत जाओ वहाँ पे, क्योंकि 3 साल 2 साल बाद रियलाइज होता है कि ये बैकएंड का टीम का रिप्लाई करना, फ्लिपकार्ट का रिप्लाई करना, इसका रिप्लाई करना, ये हमारी जॉब नहीं है दोस्त। चैलेंजिंग जॉब ही नहीं है कुछ, उसमें मजा नहीं आता है। चलो हाँ जी, आप पूछ लीजिए आप सुखदास जी।
Hello sir, good evening sir.
हाँ जी हाँ जी, okay, good evening.
Sir मैंने अभी 4-5 दिन पहले 8 सेम की एग्ज़ाम दी है।
करेक्ट
तो बहुत सारे फ्रेंड है सर जो हम सॉफ्टवेयर सीखने के लिए अभी तैयार मैं कॉलेज से आए हैं।
करेक्ट,
तो सर बहुत से लड़के बोल रहे हैं कि ऑफलाइन ट्रेनिंग लेना चाहिए कि ऑनलाइन ट्रेनिंग लेना चाहिए, कि जो अंडरस्टैंडिंग लेवल है वो अपनी तो ऑनलाइन में अच्छी रहेंगी ऑफलाइन में अच्छी रहेंगी। तो इसमें मैं बहुत सारा कंफ्यूज हूँ सर, आपको मैसेज भी किया था मैंने व्हाट्सएप पे।
ओके, ठीक है, ओके, अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन। हो सकता है मैं देखने पाया कि काफ़ी क्वेश्चन है तो कभी कभी ना मिस हो जाता है मैसेज, ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है।
हाँ सर।
अब देखो इनका क्वेश्चन है कि मुझे ऑफलाइन करना चाहिए कि ऑनलाइन करना चाहिए, मतलब एक तरीके से इनको बोला जाए कि ये मेरे से करना पसंद करेंगे या फिर किसी प्राइवेट इंस्टीट्यूट से, ठीक है। आप चाहे ऑफलाइन करो, चलिए एक मिनट, हाँ, कोई एंट्री करना चाहे, चाहे आप ऑफलाइन करो चाहे ऑनलाइन करो, दोनों ही तरीके बेटर हैं। लेकिन इंपॉर्टेंट क्या है, ठीक है, अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं आप ही आंसर करो, ठीक है। एक बहुत ही अच्छा क्या बोलते हैं एक्सपर्ट है, ठीक है, एक बहुत ही अच्छा एक्सपर्ट है और वो आईआईटी रुड़की में पढ़ाता है, एक बहुत ही अच्छा एक्सपर्ट है, आईआईटी रुड़की में पढ़ाता है, ठीक है। मेरे एक सर थे, बड़े अच्छे थे, क्या नाम उनका, steel स्ट्रक्चर के थे, दत्ता सर, ठीक है, दत्ता सर नहीं, दत्ता नहीं यार, उनका क्या नाम था, भूल गया नाम, याद नहीं आ रहा, चलो जाने दो, एग्जाम्पल दूसरा बदल लेते हैं। आईआईटी रुड़की के एक सर हैं, ठीक है, और बहुत ही अच्छा पढ़ाते हैं, ठीक है। और प्रॉब्लम यह है कि वो आईआईटी रुड़की पे है और डेफिनेटली वो आपके घर और हमारे घर नहीं आ सकते हैं, ठीक है, एक इंसान वो है। तो उन्होंने क्या चूज किया, उन्होंने चूज किया कि भाई हम कैसे जाएंगे क्या बोलते हैं इनके घर पे, अच्छा होगा कि मैं ऑनलाइन ही अपने घर से इनको पढ़ा देता हूँ। एक वो इंसान है, और एक इंसान है जो अभी अभी जस्ट कहीं से पास आउट हुआ है, उसको जॉब नहीं मिल रही थी, तो वो अगल बगल देखा तो एक बगल में इंस्टीट्यूट मिला, आपके घर के जस्ट पीछे है वो इंस्टीट्यूट, और उस इंस्टीट्यूट में जाके वो जॉब करने लगा, ठीक है। अभी वो जस्ट उसने कुछ सीखा भी नहीं है और डायरेक्ट वो जॉब पर आ गया है, और वो भी ट्रेनिंग के जॉब पे आ गया है। तो आप उसको मेंटर बनाना पसंद करेंगे या फिर वो आईआईटी रुड़की वाले इंसान को पसंद करेंगे? आप खुद आंसर करिए।
Yes sir.
ठीक है, हो सकता है वो जो लड़का है जो अभी फ्रेशर है, जो अभी जस्ट सीखने को आया है, तुम्हारे घर के पीछे भी है, इंस्टीट्यूट भी है, ठीक है, और डेफिनेटली वहां पर क्या बोलते हैं आपको बड़ा कंफर्ट भी है, लेकिन प्रॉब्लम क्या है वहां पर वो आईआईटी रुड़की को प्रोफेसर नहीं मिल पाएगा ना।
Yes sir. जब सर हम ऑनलाइन ट्रेनिंग लेंगे ना सर, तो कुछ टेक्निकल इशू आएंगे, यानी कुछ समझ में नहीं आएगा कि हम आपसे फेस टू फेस बात नहीं कर पाएंगे।
करेक्ट,
जो ऐसे जो इशू रहते हैं सर, हम वो कैसे फेस करें? अब कुछ कुछ नॉलेज हम सिविल से बिलोंग करते थे, कुछ कंप्यूटर का उतना नॉलेज नहीं रहता, लैपटॉप का उतना नॉलेज नहीं रहता, तो सर वो कैसे फेस करें सर?
करेक्ट है। देखो सबसे बड़ी चीज़ है कि जब मैं पैदा हुआ था तो मुझे भी ABCD नहीं आती थी, ठीक है, लेकिन जब मैं बड़ा हुआ तो फिर धीरे धीरे मेरे घर वालों ने सिखाया। वैसे मैं बहुत देर में सीखा, 6वीं क्लास में मैंने इंग्लिश जाना क्या होता है। 5वीं क्लास तक हम गाँव के वो अंडर मैंगो ट्री वाले स्कूल में थे, UMT school में थे। तो हमने क्या किया, जब 6वीं क्लास में आए तो हमने देखा यार ये तो लोगों को सब लोग इंग्लिश पढ़ते हैं, मेरे नाम की स्पेलिंग भी मुझे क्लियर से नहीं पता थी, ये फैक्ट है, ठीक है। तो मैंने बाहर आके सीखा, और सीखने के बाद मैं तो कंप्यूटर देखा ही नहीं था। तो 6वीं क्लास में जब आया तो इतना बड़ा सा कंप्यूटर देखा, उस पर लड़के गेम खेलते थे। हम 6वीं क्लास में जाने कि ऑनलाइन नाम से भी कोई गेम होता है, लेकिन उसके बाद धीरे धीरे क्या हुआ, हमने अपने आप को डेवलप किया। और वही रीज़न था, यही टेक्नोलॉजी का पावर था कि लॉकडाउन के टाइम पे मैं खाए बिना नहीं मरा, मैं आराम से घर बैठ के, क्योंकि मुझे डिजिटल प्लेटफॉर्म का नॉलेज था, मैंने ऑनलाइन प्रोजेक्ट्स किए और प्रोजेक्ट करके अच्छी इनकम भी जनरेट कर ली। तो मतलब क्या है कि डेफिनेटली आपको नहीं आता है, अच्छी बात है, लेकिन आपको अपडेट होना पड़ेगा, ठीक है। अगर अपडेट नहीं होंगे आप, चाहे आप ऑफलाइन में जाइए चाहे ऑनलाइन में जाइए, अपडेट नहीं होंगे, हो सकता है अपडेट में थोड़ा दिक्कत आए, सीख लेंगे, ठीक है, क्या दिक्कत है, ठीक है।
हाँ सर।
तो हम जैसे मुझे फाइट करना है, मुझे नहीं आता है, सीख लेंगे, सीधी सीधी बात है। तुम भी ये अंदर रखो कि अपन सीख लेंगे यार, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, टेक्नोलॉजी है, सब सीखते हैं, हम भी सीखेंगे। तो अगर तुम सीखने में बिलीव रखते हो दोस्त, तो तुम सीख लोगे। रही बात दूसरी की टेक्निकल चीजों में इशू आता है, I don't think कि इस समय हमारे और तुम्हारे बीच में कोई इशू आ रहा होगा। और सबसे अच्छी बात यह है कि मान लो मैं कोई भी बात तुमको समझाया और मैं तुमको समझाया और तुमको समझ में नहीं आया, तो हो सकता है तुम बोलोगे सर एक बार और बता देंगे, मैं बोलूंगा बता देता हूँ, ऑफलाइन की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक, मैं बोलूंगा बता देता हूँ।
हाँ।
फिर तुमने कहा सर फिर भी नहीं समझ में आया सर, फिर मैंने कहा चलो अच्छा एक बार और समझा देते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद तुम तीसरी बार बोलोगे, मैं बोलूंगा देखो भाई अब नहीं समझा पाऊंगा, यही बोलूंगा ना, ठीक है।
Yes sir. Yes.
लेकिन अगर मैं तुमको अभी एक्सप्लेन कर रहा हूं, तुम नहीं समझ पाए, और इसी चीज की तुम्हारे पास रिकॉर्डिंग है, तुम क्या कर सकते हो, दोबारा ऑन कर सकते हो, ठीक है। मैं वहां पर मुझे दर्द भी नहीं होगा, तुम एक बार रिपीट करो, दोबारा रिपीट करो, थर्ड टाइम रिपीट करो, 100 बार रिपीट करो, I think चौथे बार तो समझ आ ही जाएगा ना, ठीक है।
Yes sir. Yes.
तो ऑनलाइन में सबसे बड़ा एडवांटेज क्या है कि आप इस चीज को दोबारा एक्सेस कर सकते हो सारी रिकॉर्डिंग्स को, क्योंकि ये पक्का है कि बिलीव करो, मैं तुमको बताता हूँ, 2012 में मैंने autocad सीखा, ठीक है, और 2013 में, 2012 के जनवरी में मैंने सीखा, तो 2013 के मई में मुझे autocad पे काम आया प्लानिंग का, ठीक है, मेरे पड़ोसी ने मुझे काम दिया। और बिलीव नहीं करोगे, शायद आप जो एक्सपीरियंस लोग हैं वो थोड़ा सा अपने आप को समझ पाएंगे इस चीज़ को। मुझे प्लानिंग का काम दिया गया, मैं लाइन जब autocad खोला, मैं समझ नहीं आया स्टार्ट कहाँ से करें, ठीक है, मैं सब भूल चुका था। ऐसा होता है ना, ठीक है, सब भूल चुका था। और आज के टाइम में कितना अच्छा है कि जस्ट भूल चुके हो कोई बात नहीं, हमारे पास रिकॉर्डिंग है, चलो एक बार वॉच कर लेंगे, तुरंत रिवाइज हो जाएगा, ठीक है। ये सबसे बड़ा बेनिफिट होता है ऑनलाइन में। और रही बात कि ऑफलाइन में, ऑफलाइन भी अच्छा होता है, बस डिपेंड करता है कि जो टीचर है, जो सब, क्योंकि देखो यार सबसे बड़ा चीज तुम किस पे बिलीव करोगे, ठीक है, किसी भी प्लेटफॉर्म पे जाओ सिर्फ बिलीव करो टीचर्स के क्वालिटी पे, क्योंकि तुम्हें वही मिलने वाला है, ठीक है। मैं अभी XYZ बहुत बड़ी बड़ी कंपनियां हैं एडटेक के ना, मैं उनकी बात करूं अगर, तो एक्चुअली में उस कंपनियों का जो एडवर्टाइजमेंट है बहुत बड़ा हो सकता है। XYZ बहुत सी कंपनियां हैं, ठीक है, उनके फीस भी हो सकते हैं 2 लाख 2.5 लाख ऐसे होंगे, आपने पता भी किए होंगे, ठीक है।
Yes sir.
लेकिन एक्चुअली में जब जाओगे तो उनके 2-2.5 लाख से आपको कोई मतलब नहीं है, आपको मतलब है उस मेंटर से जो आपको पर सिखाने वाला है,
Yes sir.
ठीक है। तो अब मुझे मतलब है उसके क्वालिटी से, अगर आपका जो पड़ोसी है वहां पर आपका मेंटर बेस्ट है, उसके पास बेस्ट नॉलेज है, ठीक है। सीधी सीधी बात यह है कि अगर मैं आपको सिखा रहा हूं कि करोड़पति कैसे बनते हैं और मैं खुद ही मेरे अकाउंट में केवल 10 रुपए हैं, ठीक है। एक दिन वो एक बहुत अच्छा वीडियो रील बना था, उस पर यूट्यूब पे देखा था मैंने, तो एक नेटवर्क मार्केटिंग वाला आया था, वो बोला कि बस मैं आपको ऐसे बताऊंगा और ऐसे ऐसे लोगों को जोड़ोगे आपको मतलब आपके अकाउंट में 5 लाख रुपए आ जाएंगे। तो एक रिपोर्टर था, उसने उससे पूछा कि भाई अपना फोन पे देना, तो उसने अपना फोन पे बोला कि क्यों, बोला देखते हैं तेरे अकाउंट में कितना बैलेंस है। तो उसने चेक किया तो उसके खुद के अकाउंट में 10 रुपए थे और वो दूसरे को टीच कर रहा था कि 5 लाख रुपए कैसे अर्न करते हैं। तो अगर तुम इस तरह से जा रहे हो फिर गड़बड़ है। हाँ, जिसके पास 50 लाख रुपए है, अगर वो ट्रेंड कर रहा है कि 5 लाख कैसे कमाएं, तो that is the best thing, ठीक है, क्योंकि वो सही से प्रैक्टिकल अनुभव आपको दे पाएगा। आप चाहे ऑफलाइन सीखिए चाहे ऑनलाइन, दोनों ही प्लेटफॉर्म बेस्ट हैं। डिपेंड करता है आपको मतलब किससे है, मेंटर से। वो अगर अच्छा है तो सब कुछ अच्छा है दोस्त, समझ गए, ठीक है।
Yes sir.
हाँ, तो यही सबसे important है।
Sir सेकंड बात ऐसी है सर कि अभी हम कॉलेज से अभी एग्जाम दिए है सर, तो बहुत सारे बच्चे सर सिविल स्विच करके IT sector के कुछ जावा वो कर रहे हैं सर।
हाँ बोलो। करेक्ट,
तो वो यानी वो सिविल के कुछ कोर्स भी किया है उन लोगों ने, तो ऑनलाइन किया है उन लोगों ने, तो वो बोलते हैं कि सिविल में कोई स्कोप नहीं है, IT sector में थोड़ा अच्छा पैकेज मिल रहा है तो अभी IT sector में चले जाए।
हाँ।
तो सर इसमें बहुत सारा कंफ्यूजन है सर कि कैसे हम अपनी सिविल को कंटिन्यू करें।
ओके, थोड़ा सा, ओके, थोड़ा सा एक चीज पूछूंगा, अगर तुम शायद आंसर दे पाओ या फिर कोई आंसर दे पाए। इंडिया का जो इकोनॉमी है, ठीक है, 3 ट्रिलियन का सबको पता है, उसमें सबसे ज्यादा पार्टिसिपेंट कौन सी इंडस्ट्री करती है मुझे बताओ। इंडिया का जो इकोनॉमी है वो 3 ट्रिलियन की है, उसमें कमेंट कर सकते हो आप, ठीक है, उसमें सबसे ज्यादा पार्टिसिपेट कौन सी इंडस्ट्री करती है, आप कमेंट करके बताओ खुद से।
इंफ्रास्ट्रक्चर।
इंफ्रास्ट्रक्चर।
इंफ्रास्ट्रक्चर। मनन सोनी ने आपको आंसर दे दिया, ठीक है। तो आप ये बताओ, जो कंपनी सबसे ज्यादा आपको इन्वेस्टमेंट दे रही है आपके लाइक इकोनॉमी में, उससे कैसे आप बोल सकते हो कि उसमें स्कोप नहीं है? हाँ, ये जरूर बोल सकते हो कि उसका रास्ता नहीं पता है, ठीक है। सिविल की एक प्रॉब्लम क्या हुई जो कंपेयर टू आई, मुझे लगता है ये प्रॉब्लम हुई एक्चुअली इंडस्ट्री में, अपने सिविल की इंडस्ट्री में हुई प्रॉब्लम क्या हुई कि हम लोगों ने एक प्रॉब्लम झेला कि हम लोग अपडेट नहीं हुए, ट्रेडिशनल मेथड से पढ़ते चले गए। मैं जब कॉलेज में था, BN Dutta की टाइल्स एस्टिमेशन की बुक पढ़ रहा था, जिसमें पढ़ाए थे जो पुराने टाइम का टाइल कैसे एस्टिमेट करते हैं, जो प्लास्टर वाला टाइल होता है उसको कैसे एस्टिमेट करते हैं। आज के टाइम में सब यूज कर रहे हैं अच्छे अच्छे मार्बल्स, राइट, और हमने क्या पढ़ रखा है वो आउटडेटेड सिलेबस। तो हमारा इंडस्ट्री क्यों पीछे रह गया, मतलब इन सब चीजों में कैसे पीछे रह गया? पीछे रहने का सबसे बड़ा रीजन है कि हम लोग टेक्नोलॉजी को एसेट नहीं किए। जैसे तुम बोल रहे हो ना कि सर मैं सिविल से हूँ, मुझे टेक्नोलॉजी ज़्यादा नहीं पता है, यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है हमारी इंडस्ट्री में। तो अगर आप रही बात की IT की बात करो या फिर किसी भी इंडस्ट्री की बात करो, तो मैं आपको ये फॉर श्योर कर सकता हूँ कि जो पैसा, जो भी इनकम सबसे ज़्यादा है अगर कहीं पर है तो वो केवल और केवल हमारी इंडस्ट्री में है। आप बोलोगे सर ऐसे कैसे? तो ऐसे इसलिए क्योंकि आपको ऐसा लगता है कि पैकेज ही सब कुछ होता है, ठीक है। आपको ऐसा लगता है कि पैकेज ही सब कुछ होता है, मैं इसको नहीं मानता। मैं मानता हूँ नॉलेज ही सब कुछ होता है। आप बोलोगे सर ऐसा कैसे? आपका इंडस्ट्री में मान लीजिए कोई भी इंडस्ट्री में आप हो, तो उस इंडस्ट्री में आपका पैकेज लगता है कितने का? 10 लाख रुपए का पैकेज लगता है, ठीक है। आपका कितने का पैकेज लगता है? 10 लाख रुपए का। आपने बोला यस सर, 10 लाख का पैकेज लगता है। आप 10 साल जॉब करोगे तो आप कितना पैसा कमाओगे बताओ? 10 साल आपने जॉब किया, 10 लाख का पैकेज था, तो कितना पैसा कमाए बताओ, तुम ही बताओ, ठीक है। तो चलो ये शायद अभी कैलकुलेट कर रहा है वो, तो क्या बोलते हैं, लगभग आपने कितना कमाया? 1 करोड़ रुपए कमाया। कितना? 1 करोड़ रुपए कमाया। आप उसमें से टैक्स अगर काटोगे तो अप्रॉक्स जो आपका टैक्स जाएगा 20 लाख रुपीस आपका टैक्स चला जाएगा। आप 10 साल की इनकम बता रहा हूं, आपका कितना होगा? 80 लाख रुपए होगा। और 80 लाख में आपको ये मैं फॉर श्योर कर सकता हूं कि आपका कम से कम 60 लाख रुपए खर्च हो जाएगा। 60 लाख रुपए खर्च कैसे होता है? आपके रहने में, आपके खाने में, फैमिली में, सबको मैनेज करने में चला जाएगा। और उसके बाद जो आपका रिजल्टेंट आप बहुत सेव करोगे, आप बहुत ज्यादा सेव करोगे, तो 10 साल में केवल और केवल आप 20 लाख रुपीस सेव करते हो। कितना? 20 लाख रुपए केवल सेव करते हो। और आप 20 लाख रुपए में क्या खरीद सकते हो आप खुद कैलकुलेट कर लो। ये जो पीछे इमारतें हैं इनमें से एक फ्लैट भी हमारा नहीं हो सकता है 10 साल की कमाई में। इसलिए 10 लाख के पैकेज वाले का ये हाल है। इसलिए हमें सीखना चाहिए कि कौन सा ऐसा काम हम सीख लें जिसको फ्यूचर में हम खुद से कुछ डेवलप करने लगे। तो मैं इसीलिए लोगों को क्या बोलता हूँ कि एक बुक है rich dad and poor dad, कल इंस्टाग्राम पे भी लाइव आके बता रहा था।
तो ऐसा कुछ सीखो जिसको आप खुद का कर सको। अगर आप इन फ्यूचर में नहीं कर सकते हो, आज से 5 साल बाद, आज से 10 साल बाद, तो बिलीव करो हमेशा हमें किसी और के लिए काम करना पड़ेगा। उसकी इतनी बड़ी बड़ी बिल्डिंगें हो जाएंगी और हम उसके केवल और केवल एम्प्लॉय रह जाएंगे दोस्त, और वो बहुत ही दुखदायक होता है, उससे कोई भी इनकम नहीं बनती है। मैंने 5 साल ज्वाइन किया, 5 साल क्या बोलते हैं कंपनियों में काम किया, छठवें साल छोड़ा मैंने, और छठवें साल मेरे अकाउंट में लगभग 4,000 रुपये थे। कितने हज़ार रुपये थे? 4,000 रुपये थे। मैं पूरा 6 साल का आपको इनकम बता रहा हूँ, खर्च होने के बाद केवल 4,000 रुपये मैंने बचाए थे। और डेफिनेटली जब उसी काम को मैंने एग्जीक्यूट किया तो अब बताना नहीं चाहिए, बस ठीक ठाक अच्छी अच्छी, मतलब उसमें कई गुना, कई सौ गुना ग्रोथ हुआ। तो मैं आपको ये बोल सकता हूँ कि इनकम का एक अलग सोर्स होता है, बस तरीका जानना चाहिए काम को करना कैसे है। तो ये नहीं कर सकते कि आपका अभी अब मैं जस्ट थोड़ी देर पहले हमारे पास कॉल आया था, तो हम एक प्लॉट बुक कर रहे हैं, जो प्लॉट की जो प्राइस है वो है 20 लाख रुपीज़। कितना है? 20 लाख रुपीज़ है। उस प्लॉट के जस्ट सामने बनने वाला है मॉल। अब मैं सिविल इंजीनियर हूँ, मुझे जियोग्राफिक नॉलेज अच्छे से है। मॉल बनते ही उस प्लॉट की डिमांड कितनी बढ़ जाएगी, इससे मुझसे अच्छा कोई नहीं समझ सकता है। तो जैसे ही मॉल बनेगा, 2 साल में रेडी हो जाएगा, 3 साल में, तो वो 20 लाख का जो प्लॉट है मैं उसको 30 लाख रुपए में आराम से सेल कर दूंगा। और आपको सीधे सीधे 3 साल में, मैक्सिमम 4 साल में मुझे 10 लाख रुपए का बेनिफिट हो रहा है। क्या कर रहा हूँ मैं भी तो सिविल इंजीनियर हूँ ना, ये पैसे कमाने का एक नया टेक्निक हो गया। तो पैसा कमाना एम नहीं होता है, नॉलेज गेन करना एम होता है। अगर वो सीख गए तो फिर सब कुछ है। और रही बात इस पैसे कमाने की, तो सिविल में आप आराम से 60,000, 70,000, 80,000 रुपए का एक्सपीरियंस का अर्निंग आराम से कर सकते हो। अभी यहाँ पे एक बच्चा था, वो बीम में काम करता था, सॉरी चला गया शायद अभी वो, तो उसका सैलरी 60,000 रुपये है। कितना है? 60,000 रुपये, वो सिविल में ही है वो, ठीक है। तो आप ऐसा नहीं बोल सकते, एक्चुअली हमें रोड नहीं पता होता कि जाना कैसे है। तो ये तुम्हारा आंसर है, समझ आया क्या? अभी तुम Fresher हो, थोड़ा सा तुम्हें डाउट आएगा इन सब चीज़ों को, थोड़ा कम समझ पाओगे, क्योंकि हम भी फ्रेशर थे, हमें भी कम समझ में आता था ये सब कैसे करते हैं, लेकिन धीरे धीरे ये आएगा, ठीक है, चलेगा।
Okay sir. Yes. Okay sir.
किसी और को कोई डाउट है?
Thank you sir.
Okay, हाँ सत्या बोलो।
सर, मैं अभी बीटेक कर रहा हूँ ना।
करेक्ट,
हाँ, तो मैं जब स्कूल लेवल स्टूडेंट था तो मुझे ये पता था कि कोई भी कंस्ट्रक्शन का काम हो, जैसे कोई बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन का काम हो या कोई हाईवे कंस्ट्रक्शन का काम हो, चाहे वो कंस्ट्रक्शन का काम हो, वो सारे मुझे लगता था कि structure engineering या फिर CIVILENGINEERING का अंदर आता था।
हाँ correct correct
पर जैसे अभी मैं पढ़ रहा हूँ ना, तो मुझे ये पता चल रहा है कि ये हाईवे के लिए अलग होता है इंजीनियरिंग, जैसे हाईवे इंजीनियरिंग हो गया, और स्ट्रक्चर के लिए जैसे बिल्डिंग हो गया, बिल्डिंग के लिए आगे स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग होता है।
correct,
उसके बाद आप जैसे इरिगेशन के जाओगे तो इरिगेशन इंजीनियरिंग हो गया, कंस्ट्रक्शन कोई भी हो जैसे।
correct correct correct
तो मुझे कंफ्यूजन हो रहा है। मुझे एक एम था कि जब फ्यूचर में कुछ बनूंगा तो कंस्ट्रक्शन के रिलेटेड कुछ, इंजीनियरिंग के थ्रू जाके कंस्ट्रक्शन के रिलेटेड कुछ करूंगा मैं।
करेक्ट है।
ठीक है।
तो मैं अभी आके मैं थोड़ा कंफ्यूज हो गया हूँ कि अभी पता चला है ना कि मुझे कंस्ट्रक्शन भी अलग अलग होते हैं, मतलब इसके भी पार्ट बोल सकते हैं।
बहुत से सब इंडस्ट्री से बहुत से, करेक्ट है, ठीक है, अच्छी,
तो मुझे क्या करना चाहिए सर? लाइक अभी जाके थोड़ा मैं डिस्ट्रैक्ट हो गया हूँ अपने पाथ से बोल सकता हूँ, अपने एम से थोड़ा वेरिएशंस आ गया है दिमाग में कि क्या पढ़ा जाए लाइक फर्दर में। अभी बीम मैं इंजीनियरिंग कर रहा हूँ, बीटेक कर रहा हूँ CIVILENGINEERING में, तो मुझे अगर मुझे कंस्ट्रक्शन का काम करना है, जैसे कोई भी कंस्ट्रक्शन जो हो, जैसे bridge construction, highway construction, building construction, तो मुझे क्या करना चाहिए?
करेक्ट है, समझ गया,
कौन सा क्या मुझे पता होना चाहिए या फिर कौन सा आगे जाके।
चलो समझ गया तुम्हारा क्वेश्चन समझ गया मैं, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है। उसका क्या होता है, जब हम इंजीनियरिंग पास आउट, लगभग तुम अभी शायद पास आउट हुए होगे, मैक्सिमम चांस ये है, ठीक है। तो अब या फिर तुम बीटेक कर रहे होगे, डिग्री कर रहे होगे, ऐसा कुछ तुम्हारा सिनेरियो होगा, ठीक है। हम भी ऐसा सोचते थे और अच्छा है तुम भी सोचते हो। तो देखो क्या होता है कि मैं आपको एक एग्जांपल लेता हूँ, ठीक है। जब मैं बचपन छोटा था, तो डेफिनेटली बचपन सब छोटे ही होते हैं, तो मेरे घर के सामने एक आम का पेड़ था, ठीक है, आम का पेड़ था और उसमें बहुत अच्छे अच्छे आम आते थे, ठीक है। तो वो आम का पेड़ एक CIVILENGINEERING है, क्या है वो एक CIVILENGINEERING है, ठीक है। तो हम लोग क्या होता था, हम लोग को चढ़ना होता था उसके ऊपर, क्योंकि खाने के लिए पहले तो अभी तो मार्केट से खरीदते हैं, तब पहले हम लोग पेड़ से तोड़ते थे, तो उसको पेड़ पर चढ़ना होता था। तो जब पेड़ में फल आता था, सबसे पहले हमारा टारगेट होता था, क्योंकि उसमें बहुत से ब्रांचेस होते थे पेड़ में, तो पता ही होगा, तो हम लोग देखते थे कौन से वाले ब्रांच में सबसे ज्यादा फल है, कौन से वाले ब्रांच में सबसे ज्यादा फल है और वो सबसे ज्यादा पका हुआ कौन सा है। तो क्योंकि लगभग 10 डाले मान लो अप्रॉक्स है, तो वही 10 डाले क्या है, CIVILENGINEERING के अंदर लगभग 15 से 20 सब डोमेन्स है, ठीक है, जो अलग अलग तुम बता रहे हो, बीम है, इरिगेशन है, हाईवे है, इरिगेशन, और इसके बाद क्या बोलते हैं अपना स्ट्रक्चर्स है, पीबी है, steel है, प्रीकास्ट है, ठीक है, there are different different domains. तो हमें ये देखना चाहिए कि हम पेड़ पर तो चढ़ गए, ठीक है, मतलब डिग्री तो कंप्लीट कर ली, अब इसके बाद उस डाल पे जाना चाहिए जिस डाल पे सबसे ज्यादा आम हो, जिस डाल का आम सबसे ज्यादा पका हो, और जिस डाल पे जल के पका मतलब लेटेस्ट डिमांड, ठीक है, पका मतलब क्या होता है, लेटेस्ट डिमांड, जिस डाल पे ज्यादा ज्यादा डिमांड हो और जिस डाल का स्वादिष्ट आम हो, क्योंकि लगभग स्वादिष्ट तो सबके ही रहते हैं, पैसा तो सब में ही होता है, लेकिन कौन सा पका हुआ है, मतलब कौन से में मार्केट तुरंत चल रहा है, तो उसको हमें सर्च करना चाहिए। तो उसमें से अगर तुम देखोगे तो there are different different domains. मैं आपको ये सजेस्ट कर सकता हूँ कि कुछ डोमेन्स ऐसे हैं जो एकदम बेस्ट हैं, तो उन्हीं डालों पे जाओगे तो बेटर होगा। अगर मैं उस समय सोचता कि मैं इस डाल पे थोड़े से आम खा लूँ, इस डाल पे भी थोड़े से खा लूँ, इस डाल पे भी खा लूँ, तो हो सकता है कि मैं एक दो बार गिर भी जाता, चोट भी लगती, क्योंकि अलग अलग डाल पे चढ़ने में रिस्क रहता और आम भी सही से इकट्ठा ना हो पाते। तो मैंने उस डाल को चूज किया उस समय पे जिस डाल में आम ज्यादा थे। बस एक बार मैं गया, फटाफट तोड़ता चला गया स्टेप वाइज, और जब वो डाल पूरा खत्म हो गया, उसे खत्म करना भी बड़ा मुश्किल होता है एक डोमेन को खत्म करना, पूरा खत्म हो गया, तब मैंने सोचा चलो दूसरे डोमेन में चलते हैं, समझ गए। तो इस तरह से तुम्हें जाना पड़ेगा। पता नहीं समझे कि नहीं तुम मेरे एग्जाम्पल को, ठीक है,
Yes sir, yes sir. तो बेसिकली कंस्ट्रक्शन के रिलेटेड के लिए मुझे कौन से डोमेन पे जाना चाहिए फिर आपके आपके?
ठीक है। मेरे अकॉर्डिंग देखो, जहां से कंस्ट्रक्शन स्टार्ट होता है वो पहला डोमेन होता है स्ट्रक्चर्स, ठीक है।
अगर मैं बात करूं, जैसे कि मैं हमेशा एग्जांपल देता हूं क्लासेस में कि जो हमारा बिल्डिंग स्ट्रक्चर होता है ये होता है, क्या बोलते हैं, जैसे बॉडी होती है और बिल्डिंग स्ट्रक्चर होता है, दोनों सेम होता है। इसमें भी डिफ्लेक्शन आता है, इसमें भी सीयर फोर्स निकलता है, इसमें भी मोमेंट होता है, इसमें भी ट्विस्टिंग आती है, इसमें भी सारा क्रीपिंग होती है, इसमें भी हनीकॉम्ब होता है। पूरी प्रॉपर्टी जो बिल्डिंग में होती है वही ह्यूमन के बॉडी में होती है। तो बॉडी का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट क्या होता है? I think हड्डियां होती हैं, क्योंकि जब तक हड्डियां नहीं टिकेंगी आपका बॉडी का कोई अस्तित्व नहीं है। तो हड्डियां स्ट्रक्चर है, तो डेफिनेटली सबसे ज्यादा डिमांडिंग जो होगा वो स्ट्रक्चर्स होगा। उसके बाद क्या होता है, मेरा डेकोरेशन, मतलब अच्छी दाढ़ी हो, अच्छा सा बाल सेट हुआ हो, अच्छे से ईयरफोन लगाया हो, ठीक है, थोड़ा अच्छा दिखूं जिससे कि अमिताभ बच्चन बन सकूं, ढेर सारा पैसा कमाऊं। तो वो दूसरी इंडस्ट्री क्या है, वो है बीम। समझ में आया क्या?
Yes sir.
ठीक है, तो स्ट्रक्चर सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि भाई मैं कितना भी सुंदर दिखूं और मैं खड़ा ही ना हो पाऊं, बैठा रहूं ऐसे, किसी काम का नहीं है मेरा ब्यूटी। ठीक है, सबसे बड़ा ब्यूटी मेरा क्या है कि मैं अच्छा दिखूं, उसके साथ ही साथ स्टेबल रहूं। तो स्टेबल रहने के लिए स्ट्रक्चर जानना बहुत जरूरी है। और स्ट्रक्चर का डिमांड, मेरा लुक का डिमांड कम हो सकता है, मैं बूढ़ा हो सकता हूं, बट मेरे स्ट्रक्चर्स का डिमांड कम नहीं होगा, क्योंकि उससे मजबूत रखना ही रखना पड़ेगा। तो यही सबसे इंपॉर्टेंट डोमेन है।
सर ये कोर्स जो आप पढ़ा रहे हैं ना, तो ये मुझे further after passing out this BTech है ना, जो कोर्स, तो मुझे कैसे,
करेक्ट, एटलीस्ट फाइनल ईयर होना चाहिए।
हाँ जी sir, final year sir, कैसे मुझे हेल्पफुल कर सकता है, हेल्पफुल हो सकता है ये जो आप कोर्स कर रहे हैं मुझे, ये मुझे बाद में जाके कैसे हेल्पफुल कर सकता है, मैं जो अपने डोमेन पे जो काम करूँगा, तो आप ये बताएंगे थोड़ा।
correct करेक्ट, ठीक है। देखो बाद में क्या होगा कि जैसे कि अभी तुम लोग इन्वेस्टमेंट करते हो, तुम नहीं करते हो अभी, तो मान लो तुम अभी छोटे हो, तो जैसे कि अभी हम लोग क्या करते हैं, इन्वेस्टमेंट करते हैं, ठीक है। इन्वेस्टमेंट इन the sense छोटे छोटे इन्वेस्टमेंट हम लोग अपने कॉलेज टाइम पे भी करते थे, बट तब तरीका नहीं पता था, अब तरीका पता है इन्वेस्टमेंट करने का। तो होगा क्या कि आपके साथ कई ढेर सारे बच्चे होंगे, और जब बच्चे सब पास आउट होंगे तो उसमें से कुछ बच्चों के पास क्या होगा, इस तरीके के, ये क्या बोलते हैं, ये मैंने डायरी रखी हुई शायद दिखी है ना इसमें, तो ये डायरी रखी हुई है, इसी तरीके की कागज की डिग्री होगी सबके पास। क्या होगी? कागज की डिग्री होगी उनके पास, ठीक है। हो सकता है वो कागज की डिग्री सबके अलग, किसी का 60% होगा, किसी का 70%, किसी का 80%, लेकिन कुछ लोगों के पास इस कागज की डिग्री के साथ यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा चीजें होंगी, जिसमें से आपके पास staad.pro का नॉलेज होगा, etabs का नॉलेज होगा। तो वही है कि 100 लोगों की लाइन लगी हुई, इसमें से एक दो लोग एकदम से अलग दिख रहे हैं, तो वो अलग आप दिखोगे। रीजन ये रहेगा कि आपके माइंड में थ्योरेटिकल नॉलेज के साथ प्रैक्टिकल नॉलेज उस समय पहले से रहेगा। और आप जब किसी इंटरव्यू में जाओगे, सीधी सीधी बात है कि मेरे पास सभी लोग आए थे इंटरव्यू देने के लिए कि मैं खाना अच्छा बना लेता हूँ, ठीक है, तो सबकी लाइन लगी थी, सब बोलते हैं मैं रोटी सब्जी दाल चावल अच्छे से बना लेता हूँ, मैं रोटी सब्जी दाल चावल अच्छे से बना लेता हूँ, सबने लिस्ट लगा रखा है। एक बंदा आया, उसने बोला मैं शाही पनीर भी बहुत टेस्टी बनाता हूँ सर। मैं तुरंत बोलूंगा दाल चावल सब्जी रोटी तो कोई भी बना सकता है, ये शाही पनीर वाला सबसे बेस्ट है, ठीक है, तो मैं तुमको सबसे पहले रखूंगा कंपेयर टू अदर्स।
लास्ट लास्ट क्वेश्चन सर, जो आपका ये कोर्स है ये कितने ड्यूरेशन तक चलेगा और इसका फीस स्ट्रक्चर थोड़ा एक्सप्लेन कर देंगे, थोड़ा लेट ज्वाइन हो।
हाँ ओके, ये 4 मंथ्स तक पूरा चलेगा, 4 मंथ्स तक पूरा चलेगा और इसमें बहुत डेडिकेशन लगता है। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो नहीं ज्वाइन करना चाहिए, ठीक है। 9 to 10:30 ये चलता है पूरा, ये 4 मंथ्स तक चलता है। इसका फी होता है 20,000 4 मंथ का, मतलब 5,000 पर मंथ होता है, जिसको आप पार्ट में भी कर सकते हो। और 5,000 मिनिमम पे करके रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है, जिसके लिए मेरा ऑफिशियल नंबर है 9792621121, उस पर करना होता है। ये प्रोसेस होता है बेटा,
Okay, thank you.
ठीक है। देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हाँ रजीत बोलो।
Sir actually if you don't mind sir, मुझको आपका पर्सनल नंबर चाहिए था, क्योंकि सर मैंने कुछ डिस्कशन करना है सर।
हाँ
कुछ मैं प्लान्स कर रहा हूँ तो उसके रिगार्डिंग मुझको सर आइडिया नहीं हो रहा, because मैं सीनियर्स पे भी पूरे तरीके से मैं बिलीव नहीं कर सकता, because मेरे भी कुछ एक्सपीरियंसेस है, तो मेरे मन में कुछ डाउट्स है सर, और मैं आपको बहुत लंबे समय से फॉलो कर रहा हूँ सर, तो मैं सोचता हूँ कि सर आपसे डिस्कशन मैं करूँ तो मेरी चीजें बहुत अच्छी क्लियर हो सकती है।
चलेगा, कोई दिक्कत नहीं, आप कर सकते हो। उसका कुछ फिक्स टाइम होता है जिसपे मैं बात कर पाता हूँ। रीजन ये होता है कि हमारे पास भी काम का थोड़ा सा, ठीक है, तो
No problem, no problem sir, no problem sir, आप जो टाइम ड्यूरेशन दोगे मैं उसी बीच में आपको कॉल कर लूंगा, अगर मुझे सर कोई कॉन्टेक्ट डिटेल्स मिल जाता तो sir.
चलेगा, हाँ चलेगा चलेगा। देखो मैं दे देता हूँ, चैट बॉक्स में दे देता हूँ, ठीक है। तो इसमें ठीक है 9 to 10 मेरा मॉर्निंग का जो अभी टाइम फ्री चल रहा है, तो 9 to 10 का चल रहा है, उसमें आप मेरे से बात कर सकते हो, ठीक है।
Okay okay sir.
और रही बात, मैं आपको व्हाट्सएप यहाँ पर ग्रुप में दे दे रहा हूँ, ठीक है, चलेगा।
Okay okay sir.
अब okay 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 Okay, एक दो क्वेश्चन ले लेता हूँ चैट बॉक्स से,
Okay okay okay, thank you sir.
Sir.
क्योंकि जैनिक एक छोटा सा रुक जाओ, थोड़ा सा फेवर चाहिए, थोड़ा सा रुक जाना, मैं थोड़े से एक क्वेश्चन ले लूँ चैट बॉक्स का, उसके बाद चलते हैं, ठीक है।
हाँ।
पहला क्वेश्चन इन्होंने पूछा, अच्छा जैनिक का ही पहला क्वेश्चन है क्या? नहीं, कुछ क्वेश्चन थे क्योंकि देखो इन लोगों ने क्वेश्चन किया, मेहनत से टाइप किया हुआ है, तो इनका भी मेहनत देखना चाहिए। सर सॉफ्टवेयर इंजीनियर की सैलरी एक से इक्वल सैलरी structure engineer को मिलेगा क्या? हो सकता है उससे ज़्यादा मिले चरण, जरूरी नहीं कि आप सॉफ्टवेयर इंजीनियर के बराबर ही कमाओ, ठीक है। हर डोमेन का अपना अलग अलग तरीके का पैसे कमाने का इनकम होता है। आपको मैं ये चैलेंज देता हूँ कि, मतलब चैलेंज नहीं दूंगा, ये वीडियो रिकॉर्ड भी हो रहा है, ठीक है। मतलब मैं किसी भी एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर से डबल से ज़्यादा अर्निंग करता हूँ, ये मेरा तरीका है। डेफिनेटली मेरे पास अलग अलग तरीके का स्किल है, तो सिविल इंजीनियर मैं भी हूँ और मैं किसी भी IT sector के लड़के से कहीं ज़्यादा अपने इस ग्रुप में अर्न करता हूँ, ठीक है। तो ये मैं आपको बता सकता हूँ कि हो सकता है आप उससे ज़्यादा कमाएं, उससे कम नहीं। तो किसी से कंपेयर मत करो, आप खुद से कंपेयर करो कि आपका बढ़ रहा है कि नहीं। जैनिक बोल रहे हैं sir hello sir, I know AutoCAD Revit staad.pro, okay right now I am working as a beam engineer, very good, but I want to switch in structure engineer. बिल्कुल आप कर सकते हैं, अगर आपका इंटरेस्ट स्ट्रक्चर्स में आ रहा है तो फिर आपको कोई रोक नहीं सकता। वैसे आपका क्वेश्चन मैं लेने वाला हूँ। किसान ने बोला सर सुना है structure engineer में वर्क प्रेशर्स डेडलाइन बहुत है और टाइमिंग ओके 9 to 5 7 सही है क्या? यस, 9 to 6 होता है जनरली जो जॉब का टाइमिंग होता है। रही बात प्रेशर की, तो प्रेशर नहीं होता इसमें, रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा होती है, ये सबके बस का नहीं होता है, इसीलिए इस जॉब को सब नहीं कर पाते हैं, ठीक है। और डेफिनेटली यार आप सीधे सीधे किसी बिल्डिंग की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी अगर आपके ऊपर आ रही है, आपकी टीम के ऊपर आ रही है, तो रिस्पॉन्सिबिलिटी तो होती है, इसमें कोई डाउट नहीं है। हाँ, चैलेंज होता है, अगर आप चैलेंज को फेस करना चाहते हो तो बेस्ट है, नहीं फेस करना चाहते हो तो बेस्ट नहीं है। आनंद बोले सर बीम स्ट्रक्चर्स में स्विच होने के लिए कितना करेक्ट है? बीम से बिल्कुल बिल्कुल कर सकते हो। देखो यार ये डिपेंड करता है, अब अभी आप स्विच करोगे तो अच्छा है, आप आधी बिल्डिंग तक पहुंच गए फिर नीचे आओगे फिर इसको चढ़ोगे, ये गलत होगा, ठीक है। अगर आपने एक दो फ्लोर चढ़ा हुआ है, चलो जाने दो ना यार, इधर आ जाओ, जल्दी जल्दी चढ़ जाओगे, ठीक है। इंटरेस्ट डिपेंड करता है, अगर इंटरेस्ट है तो कर जाओगे। अमित ने बोला है सर मैंने autocad सॉफ्टवेयर सीख रखा है, staad.pro सीख रखा है, मुझे अपनी कंपनी में जॉब दिला दीजिए प्लीज़। ओके, मैं आपको या फिर किसी को भी जॉब डेफिनेटली किसी को भी कोई भी दे सकता है जॉब, ठीक है। डिपेंड करता है कि हमें रिक्वेस्ट नहीं करना चाहिए, हमें बोलना चाहिए कि मेरे पास ये नॉलेज है, आपको बोलना चाहिए मेरे पास ये नॉलेज है और मैं ये काम कर चुका हूँ, अपना पोर्टफोलियो आप शेयर कर सकते हो। अगर मेरी कंपनी में जॉब है तो मैं आपको शेयर कर सकता हूँ, नहीं है तो मैं कहीं और आपको रेफरेंस दे सकता हूँ कि भाई यहाँ पर भी आप देख लो, आपको हो सकता है मिल जाएगा। एक क्वेश्चन और लूंगा, इसके बाद आप लोग का क्वेश्चन लूंगा। क्वेश्चन है सर नेक्स्ट बैच कब से स्टार्ट हो रहा है, मैंने मैसेज किया था रिप्लाई, ओह सॉरी ब्रदर मैं देख नहीं पाया। गोविंद इस समय लगभग 900 मैसेज रखे हुए, तुमको पता ही है मेरा कैसा मैसेज बॉक्स भरा रहता है, इसीलिए मैं लाइव कर रहा हूँ जिससे सबका क्वेश्चन मैं देख पाऊँ, ठीक है। थोड़े क्वेश्चन ज़्यादा होते हैं, रीज़न ये रहता है कि इसमें मेरे पास 7-8 लोग काम करने लगे हैं, तो उनके काम अलग रहते हैं और बच्चों के काम अलग रहते हैं, मतलब आप लोग के काम अलग रहते हैं, बच्चों मतलब मेरे बच्चे नहीं यार, ठीक है। स्ट्रक्चर इंजीनियर इसके डिसएडवांटेज बताओ सर। ओके, हर एक प्रोफाइल का डिसएडवांटेज होता है, इसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत ज़्यादा है, ठीक है, क्योंकि आप रिस्पॉन्सिबल पर्सन हो, ठीक है। दूसरी चीज़ मेहनत ज़्यादा लगती है, इसमें पढ़ना ज़्यादा पड़ता है, ठीक है। आप इंटरेस्टेड हो नई नई चीज़ों को सीखने में, क्योंकि टेक्नोलॉजी डेवलप हो रही है, तो आपको कल को IS code में कुछ प्रॉब्लम आया तो IS code पूरा खोजना पड़ेगा, तो पढ़ना ज़्यादा पड़ता है, ठीक है। ध्यान से काम करना पड़ता है, यहाँ पर ऐसे माइंड ऐसे ऐसे हल्के में काम नहीं कर सकते हो, क्योंकि आप एक रिस्पॉन्सिबल पर्सन रहते हो, तो ये आपके डिसएडवांटेज है, ठीक है। और उसके बाद डिसएडवांटेज है कि मेहनत बहुत करना पड़ता है दोस्त, ये फिक्स है, लेकिन आप पैसे भी आपको कमाते बहुत। हाँ सुदीप बताइए, अब आप क्वेश्चन पूछना चाह रहे हैं।
Hello sir, do we need a master's degree in structural engineering for design and analysis?
Not compulsory, not compulsory, but if you want to looking for G+30, G+50, okay, so if you do that definitely you will get the knowledge of dynamic analysis, ठीक है। That is the plus point of masters. If you do that, definitely I'll prefer कि you can do this as a part time, okay, that will be best for you, because some companies required G+30, G+50, G+60, so that requires the structural dynamic concepts, and in our degree there is no syllabus for dynamic. I don't think अभी अगर कुछ update हुआ हो तो maybe, but when I was in college there was no there was no any syllabus for dynamic analysis. So if you do that done masters, this is beneficial for you.
but not compulsory. If you design for G+10, G+15, G+5, G+20, not compulsory.
So is there any college in India which doesn't require gate for MTech in structures?
There are many colleges. <laughs> I have a lots of contacts. ठीक है, maximum college call me sometime and they say just like refer your students, they can do the masters from my college. But I don't like कि मैं गलत लोगों को prefer करूँ, that's why I never like prefer. But if you want to find, there are list of college, ठीक है, they can provide you.
Could you send me some, sir? I'm looking.
Yeah, I can WhatsApp you some numbers. You can just contact, you can do the admissions. ठीक है, okay.
Okay, so will we get the recorded lectures of the next coming batch of this Gurukul? Recorded lectures.
Okay, recorded I'm not going to prefer, we can't do the recorded because there is a daily update session in Gurukul. Definitely, suppose today you are going to submit your project, someone going to submit their projects, so we can't create the like recorded for that. And I don't think recorded is useful for you because I have a recording, but I don't think useful for you or any others.
No, sir. I'm talking about that recording of live lectures and for future live lectures.
After lectures, right? Okay, just after 1 to 2 hours it will render and automatically it will upload, maximum 2 hours.
Okay.
Okay, like suppose I'll finish at 10:30 and you will get approx 12 o'clock, you will get your recorded also for their same lectures.
Thank you, sir. When will you? How will you get that, sir?
That will automatically you will get on app, automatically it will update.
App.
Yes, app, Unique Civil app.
Okay.
Okay, okay, okay.
Thank you, sir.
Yes, next question if you want anyone you can take, because 8 बजे दूसरा मीटिंग है, तो I'll suggest कि थोड़ा जल्दी कर देना, ठीक है, जल्दी इस क्वेश्चन पूछ लो किसी का है तो।
हेलो।
हेलो,
हाँ सर, मैं यही कह रहा था कि मतलब अगर मैंने autocad, revit मतलब और staad.pro तीनों यूट्यूब से ही सीख रखा है सर बेसिकली।
करेक्ट
और अभी मैं as a BIM engineer work कर रहा हूँ यहाँ अहमदाबाद में।
करेक्ट।
तो सर मेरा ये है कि मेरे होम टाउन में सर मुझे मतलब वर्क करना था, तो मैंने क्योंकि autocad सीख वगैरह ये सब यूट्यूब से ही सीख रखा था, इसलिए मुझे जानना था कि प्रोफेशनली कैसे काम होता है। तो मैंने इधर as a BIM engineer join कर लिया। अब सर जब मैं स्ट्रक्चरल के लिए कहीं अप्लाई कर रहा हूँ तो वहाँ ज़्यादातर सर एमटेक वालों को ही प्रीफर कर रहे हैं, जबकि यहाँ पर बिल्डिंग्स भी 10+ या 20+ ज़्यादा नहीं है अहमदाबाद में। और सर इसके बाद भी सर अगर हमको as a structural engineer he join करना है तो क्या करना चाहिए सर?
देखो सबसे पहली चीज़ कि तुम्हें अपनी स्किल्स ज़्यादा से ज़्यादा ऐड करनी चाहिए, ठीक है। रही बात की रिक्वायरमेंट्स की, तो आप मेरे जॉब्स गाइड वाला चैनल को प्रीफर करो, ठीक है। तुम देखोगे रेगुलर जो ओपनिंग्स आएंगी स्ट्रक्चर्स की, लगभग हर दूसरे तीसरे जाती हैं, तो उसमें तुम देखोगे मैक्सिमम 90% जो कंपनी मैं रिफर करता हूँ वो हमेशा डिग्री वालों के लिए एलिजिबल होती है, वही कंपनी रिफर करता हूँ।
ठीक है। तो अब तुम्हें खोजना पड़ेगा, अगर तुम 2-3 कंपनियों को देख के जज करोगे तो ये ठीक नहीं होगा। मेरा कहना रहेगा कम से कम 8-10 कंपनियों को सर्च करें, 20 कंपनियों को सर्च करें, you will get the list of companies जहां पर degree is perfect, degree is eligible for that, ठीक है। तुम्हें सर्च करना पड़ेगा।
कौन सा है वो लिंक है, कौन सा है?
जॉब्स गाइड करके यूट्यूब चैनल है, ग्रुप में मैं शेयर कर दूंगा, व्हाट्सएप ग्रुप में, ठीक है, चलेगा।
Okay sir, okay, thank you.
Okay, anyone else want, last question ले लो, उसके बाद आपको अगर रिक्वायरमेंट होगा तो मुझे व्हाट्सएप कर देना, अदरवाइज एक और मीटिंग प्लान कर देंगे, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, बट मीटिंग इजी रहेगा।
Sir, how much should we charge for AutoCAD planning and structural design and molding?
Yes, it's depend on like company to company. Like my company charges for drafting is 3 rupees per square feet, and for structure 6 rupees per square feet, and for modeling 5 rupees square feet. And if you merge this all, so 6 plus 5 11 plus 3 14 rupees per square feet for modeling, structures and planning. So it depends company to company, but if you go in any bigger companies, you will get the charges are more. Okay, if you go get smaller companies, maybe you get the minimum package more than my like less than my package.
For startup companies?
Yeah, this is a startup company's package was like my price 3 rupees for plannings and 6 rupees for structures and 5 rupees for plannings modelings.
Okay sir, thank you.
Okay okay, thank you so much guys, and hope आपके सारे क्वेश्चंस के जवाब मिल गए होंगे। कमेंट करके बता देना कैसा लगा सेशन, जस्ट कमेंट करना, आपने एक घंटे में कुछ नया सीखा क्या, अगर ऐसा लगा तो आप लोग कमेंट करके फिर नमस्ते लंदन हो सकते हैं, ठीक है। किसी को भी जानना रहेगा कुछ और तो मुझे व्हाट्सएप पे पिन कर देना स्पेशली, ठीक है, और जैसे मुझे टाइम मिलता है मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। Thank you so much, चरण को अच्छा लगा, और कैसे लगा सबको? ओके, किसान को भी अच्छा लगा, ओके। सभी लोग अपना कमेंट दे देना, कीमती वक्त कीमती टाइप कर देना, क्योंकि गर्लफ्रेंड को बहुत टाइप किए होगे, ठीक है। मैं गर्लफ्रेंड तो नहीं हूँ बट आपका एक अच्छा दोस्त हूँ, सर हूँ, तो कर दो। ओके, सैफ बोल रहे हैं वेरी गुड, ओके। वैसे सैफ तुम थोड़ा लेट आए हो व्हाट्सएप, ओके बिल्कुल बिल्कुल, turning points, okay very good. Which software do you teach in course? I think तुम लेट आए ऐसे। AutoCAD, staad.pro, etabs, RCDC, safe, manual designing, Excel designing, Revit architecture, Revit structures and complete structure concept, इतना पढ़ाने वाला हूँ, रिकॉर्डिंग आने वाला है यूट्यूब पे देख लेना, ठीक है। Okay, thank you so much guys, and बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। आप लोग अपना रजिस्टर्ड कर सकते हो, अपना मिनिमम 5000 रुपीज पे करके अपनी सीट को रिजर्व कर सकते हो। मेरे इसी कॉन्टैक्ट नंबर जैसे स्क्रीनशॉट शेयर करोगे ग्रुप में मैं ऐड कर दूंगा, जो इसका प्रोफेशनल ग्रुप है ऑलरेडी उसमें इसमें से 3-4 लोग 5 लोग ऐड हो चुके हो और लोग धीरे धीरे ऐड हो जाओगे। चलिए, thank you so much, bye bye. कोशिश करूंगा कि क्या बोलते हैं, आपको कुछ अगर डाउट रहेगा तो कमेंट करना, तो आपके ग्रुप में ही सॉल्व कर दूंगा। अदरवाइज एक और मीटिंग हम लोग अरेंज कर लेंगे in future, like maybe next Sunday, but not related to admissions, related to any knowledge, ठीक है। चलो, thank you.